Hello and welcome to fillerform. I am Ali Akhtar, sociology teacher at fillerform. So आज हम लोग dependency theory, tourism and consumption करेंगे, जो कि है यूनिट सिक्स का। दो मिनट वेट करते हैं, सारे लोग ज्वाइन कर लें, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। Hello and welcome to fillerform. I am Ali Akhtar, sociology teacher at fillerform. So आज हम लोग dependency theory, consumption and tourism करेंगे। दो मिनट वेट करते हैं, सारे लोग ज्वाइन कर लें, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। आप लोग कंफर्म करिए वॉइस एंड पीपीटी क्लियर है या नहीं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं लोग।
Okay, start करते हैं फिर। तो जिन्होंने अभी तक fillerform ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर लें, अभी ऑफर चल रहा है। और कल सर ने बताया भी है आपको वेबिनार में कि जो भी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर ज्वाइन करना चाहते हैं एक साथ अगर लेंगे वो, तो नया कोर्स लॉन्च हुआ है जिनमें उनको चौदह सौ रुपये में दोनों कोर्स प्लस आपको पेपर वन की सॉल्व क्वेश्चन पेपर की बुक मिलेगी, ठीक। और उसके अलावा वो Aleem ten referral code use कर सकते हैं जो कि है मेरा रेफरल कोड, जिससे उनको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो हम लोग आज करेंगे economy and society part four, economy and society part four. Part three हम लोग कल कर चुके हैं, आज हम लोग पार्ट फोर करेंगे। Good afternoon. ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग dependency theory स्टार्ट करेंगे, निर्भरता सिद्धांत। Dependency theory is a sociological theory which hold that economic events in history have encouraged developing countries to depend upon the support of more advanced nations. तो dependency theory क्या कहती है? ये एक सोशियोलॉजिकल थ्योरी है जो ये इस चीज़ को होल्ड करती है कि इस मानी मतलब कि इस चीज़ को होल्ड करना मतलब कि इस चीज़ का ओपिनियन रखती है कि इस चीज़ को मानती है कि इकोनॉमिक इवेंट इन हिस्ट्री, जो भी हिस्ट्री में इकोनॉमिक इवेंट हुए हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज को डेवलपिंग कंट्रीज को जो है वो इंकरेज करती है कि वो जो एडवांस नेचर है, एडवांस नेशन है, उन उनसे जो है वो उन पर डिपेंड रहे और उन उनके सपोर्ट के जरिए ही वो चले। ठीक, जो भी एडवांस नेशन है, तो इसी को dependency theory कहा जाता है। डिपेंडेंसी मीन्स ये होता है किसी चीज़ पर डिपेंड होना। तो dependency theory ये बिलीव करती है कि जो भी डेवलपिंग नेशन है वो हमेशा डेवलप नेशन पे डिपेंड रहती है, ठीक, डेवलप नेशन पे हमेशा उनके सपोर्ट के ऊपर डिपेंड रहती है। निर्भरता सिद्धांत क्या है? निर्भरता सिद्धांत एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत है। तो ये क्या है? एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत है जो मानता है कि इतिहास में आर्थिक घटनाओं ने विकासशील देशों को अधिक उन्नत राष्ट्रों के समर्थन पर निर्भर रहने के लिए प्रोत्साहित किया। ठीक, तो निर्भरता सिद्धांत क्या कहता है कि ये एक ऐसा सिद्धांत है जो ये कहता है कि ये सम, जो है ये एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत है जो ये कहता है कि इतिहास में जो भी आर्थिक घटनाएं हुई हैं वो इस बात पर निर्भर करती हैं कि विकासशील जो देश है वो अधिक उन्नत जो राष्ट्र है, जो विकास विकसित देश हैं, उनके ऊपर जो है वो निर्भर रहते हैं। ठीक, उनके समर्थन पर वो हमेशा निर्भर रहते हैं, यही निर्भरता सिद्धांत कहता है। ठीक, तो समझ में आ गया, निर्भरता मतलब होता है किसी चीज़ पर निर्भर रहना। तो हमेशा डेवलपिंग नेशन जो है या अंडर डेवलप नेशन जो है वो क्या करते हैं, हमेशा जो डेवलप नेशन है उनके ऊपर डिपेंड रहते हैं। ठीक, Andre Gunder Frank, Andre Gunder Frank ठीक, posited that the underdeveloped state of the third world was a consequence of first world policy। ठीक, तो कहते हैं कि जो अंडर डेवलप स्टेट है, थर्ड वर्ल्ड के जो अंडर डेवलप स्टेट हैं, वो जो फर्स्ट वर्ल्ड है यानी कि जो डेवलप कंट्रीज हैं उन्हीं की वजह से, ठीक, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड की वजह से ही कुछ नेशन ऐसे हैं जो अभी तक अंडर डेवलप रह चुके हैं। ठीक, तो एक तरह से ये जो डेवलप नेशन है उनको क्रिटिसाइज करते हैं और कहते हैं कि जो अंडर डेवलप स्टेट है, ए जी फ्रैंक क्या कहते हैं कि जो अंडर डेवलप स्टेट है, अंडर डेवलप स्टेट है वो थर्ड वर्ल्ड में आते हैं, जो भी अंडर डेवलप स्टेट होते हैं। ठीक, तो वो किसका कॉन्सिक्वेंसेज है, वो है जो डेवलप नेशन है, जो डेवलप स्टेट है, उनका ही कॉन्सिक्वेंसेज है, उन्हीं की वजह से जो है ये अंडर डेवलप स्टेट अभी तक बचे हुए हैं। ठीक, ए जी फ्रैंक ने माना है कि तीसरी दुनिया का अविकसित राज्य पहली विश्व नीति का परिणाम था। ठीक, पहली जो वर्ल्ड पॉलिसी थी उसी का परिणाम था ये। ठीक, पहली जो जो पहले से विकसित देश है उन्हीं का परिणाम है क्या, जो अविकसित राज्य अभी मौजूद है वो। ठीक, तो ये ए जी फ्रैंक का मानना है कि जो अभी अविकसित राज्य हैं यानी कि जो जो विकसित नहीं हुए हैं अभी तक राज्य, राज्य मतलब यहाँ पे कंट्री होगा, ठीक है, ऐसे देश जो अभी तक विकसित नहीं हुए हैं वो तीसरी दुनिया में आते हैं यानी कि थर्ड वर्ल्ड में आते हैं। ठीक, ये जो है जो पहली विश्व नीति थी उसी का परिणाम है, उसी की वजह से आज जो है अविकसित राज्य पाए जाते हैं, अविकसित देश पाए जाते हैं। ठीक, First world countries has enclaves in the third world. ठीक, तो पहली दुनिया के देशों में तीसरी दुनिया में एनक्लेव थे। ठीक, मतलब इन्होंने ही जो है जो तीसरी दुनिया है यानी कि जो अंडर डेवलप्ड नेशन है उन्हीं के ऊपर इन्होंने अपने आप को डेवलप किया। ठीक, usually in capital cities which they use to exploit resources. ठीक है, तो इनक्लेव्स मतलब ये ज़्यादातर वहाँ पे जाके रहते हैं, अपनी रहने की जगह बनाते हैं, जैसे कि कॉलोनीज वगैरह होती थी। ब्रिटिश की कॉलोनी कहाँ पे थी, india, मतलब और भी कंट्रीज में थी। india में क्या थी, ब्रिटिश कॉलोनी थी। तो यहाँ पे वो लोग क्यों आए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रॉ मटेरियल्स थे। ठीक, तो रॉ मटेरियल्स को यूज़ करने के लिए, रॉ मटेरियल को एक्सप्लॉइट करने के लिए ये ज़्यादातर india में आए थे, ठीक। और उनका कोई मकसद नहीं था यहाँ पे शासन करने का या कुछ, वो तो धीरे धीरे मतलब उनको जब ज़रूरत पड़े कि इस, इस तरह से करेंगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से हम लोग रॉ मटेरियल को यूज़ कर सकते हैं, तो धीरे धीरे उन्होंने अपना गवर्नमेंट भी बनाना शुरू कर दिया। पहले तो उन्होंने रॉ मटेरियल को यूज़ करने के प्लान से ही वो india में आए थे, ठीक। ईस्ट india कंपनी जो आई थी वो रॉ मटेरियल यहाँ पे ज़्यादा पाए जाते थे, इसीलिए आए। तो ये इनका इस जो थ्योरी है उसका ये मानना है, एजी फ्रैंक का ये मानना है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं उन्होंने कॉलोनीज बनाए कहाँ पे, जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं यानी कि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ पे जाके उन्होंने अपने एनक्लेव बनाए, अपनी कॉलोनीज बनाए। और ज़्यादातर इन्होंने कहाँ पे अपनी कॉलोनीज बनाए, कैपिटल सिटीज़ में बनाए। कैपिटल सिटीज़ में क्यों बनाए, क्योंकि वहाँ पे उनको रॉ मटेरियल आसानी से मिल जाता है। Which they use to exploit resources. अब उस सिटी का इस्तेमाल, अपनी कॉलोनीज का इस्तेमाल वो किस लिए करते थे, रिसोर्सेज के एक्सप्लॉयटेशन के लिए करते थे, ठीक। अपने कंट्रीज का इस्तेमाल, अपनी जो है कॉलोनीज का इस्तेमाल वो क्या कर किस लिए करते थे, वो ज़्यादातर जो है रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए करते थे। That would be transfer to the capitalist countries of the west, ठीक। और वो रिसोर्सेज क्या करते थे, ट्रांसफर करते थे जो वेस्ट की कैपिटलिस्ट कंट्रीज थी उनको, ठीक। तो यहाँ से रॉ मटेरियल लेते थे, उसका एक्सप्लॉइटेशन करते थे और उसको ट्रांसफ़र करते थे कहाँ पे, कैपिटल कंट्रीज, जो वेस्ट की कैपिटल कंट्रीज है वहाँ। जैसे ब्रिटिश ने ब्रिटेन में जो है सारे रॉ मटेरियल्स, india के सारे रॉ मटेरियल्स को ब्रिटेन में ट्रांसफ़र किया, ठीक। या और भी जहाँ पे उनकी कॉलोनीज थी वहाँ जहाँ पे ज़रूरत पड़ी रॉ मटेरियल की वहाँ वहाँ पे इन्होंने ट्रांसफ़र किया। तो ये एजी फ्रैंक का मानना है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं उन्होंने थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को अपना इनक्लेव बनाया, ज़्यादातर वो कैपिटलिस्ट सिटी को बनाया क्योंकि वहाँ पे उन्होंने वो जो है रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हैं और उसको ट्रांसफ़र करते हैं वेस्ट कंट्रीज, ठीक, जो वेस्ट में कैपिटलिस्ट कंट्रीज हैं उसको उनको, ठीक। पहली दुनिया के देशों में तीसरी दुनिया में एनक्लेव थे, ठीक। एनक्लेव थे मतलब कि उन्होंने अपनी कॉलोनीज बनाई, अपनी बस्तियां बनाई, ठीक। और आमतौर पर ये बस्तियां जो बनाया उन्होंने वो कहाँ पे बनाया उन्होंने, राजधानी शहरों में बनाया, ठीक। राजधानी शहरों में क्योंकि आसानी से वहाँ पे वो रिसोर्सेज पे कब्जा कर सकते थे, जिनका इस्तेमाल वो उन संसाधनों का दोहन करने के लिए करते थे। मतलब उन संसाधनों का दोहन करना मतलब उसको आ, नष्ट करने के लिए करते थे, उसका मतलब इस्तेमाल करते थे। दोहन करना मतलब किसी चीज़ को इतना ज़्यादा इस्तेमाल कर लेना कि वो एक्सप्लॉइटेशन के तौर पे चला जाए, ठीक। इस्तेमाल के उन साधनों को जिनका इस्तेमाल वो किस लिए करते थे, अब ऐसे इनक्लेव, ऐसी बस्तियों का इस्तेमाल वो किस लिए करते थे, वहाँ के जो संसाधन थे उनका दोहन करने के लिए करते थे, जिन्हें वो पश्चिम के पूंजीवादी देशों में स्थानांतरित कर दिया जाए, ठीक। जिन्हें वो क्या करते थे, जो रॉ मटेरियल होते थे यानी कि जो संसाधन होते थे, जो कच्चे संसाधन होते थे, उनको ये लोग क्या करते थे, वो जो पूंजीवादी देश हैं पश्चिम के, वहाँ पे ये लोग क्या करते थे, उसको स्थानांतरित कर देते थे।
ठीक, वहाँ पे ये स्थानांतरित कर देते हैं। This decapitalization was, according to Frank, the main reason for the underdevelopment of the third world. अब ये एजी फ्रैंक कहते हैं कि यही जो कि डीकैपिटलाइजेशन है, डीकैपिटलाइजेशन मतलब कि जिस कंट्री का रॉ मटेरियल आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो कंट्री खुद कैपिटलाइज कैपिटलिस्ट बन सकती थी, अपने रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके वो कैपिटलिस्ट बन सकती थी। तो इन्होंने क्या किया, उनको एक तरीके से डीकैपिटलाइज किया, कैपिटलिस्ट बनने से रोका उनको, ठीक, डीकैपिटलाइज किया यानी कि उनको कैपिटलिस्ट बनने से रोका। This decapitalization was according to Frank, तो ये अकॉर्डिंग टू फ्रैंक क्या है, डीकैपिटलाइजेशन क्या है, the main reason for under develop of the third world. और इसी वजह से जो थर्ड वर्ल्ड की कंट्रीज हैं वो अंडर डेवलप रह चुकी हैं। थर्ड वर्ल्ड की जो कंट्रीज हैं वो अंडर डेवलप रह चुकी हैं। ठीक, जो भी कंट्रीज का रॉ मटेरियल उन्होंने इस्तेमाल किया उनको कैपिटलिस्ट बनने से रोका, ठीक, क्योंकि अपने रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके वो प्रोडक्शन कर सकते थे, ठीक, प्रोडक्शन करने से रोका। यही जो है मेन रीजन है आ, कि मतलब जो भी अंडर डेवलप कंट्रीज अभी पाई जाती हैं वो। तो एक तरह से ये जो है जो डेवलप कंट्रीज हैं उनको क्रिटिसाइज करते हैं। ठीक, ये डीकैपिटलाइजेशन फ्रैंक के अनुसार तीसरी दुनिया के अल्प विकास का मुख्य कारण है। ठीक, तो डीकैपिटलाइजेशन यानी कि पूंजीवाद से रोकना। ठीक, तो इन्होंने क्या किया, वहाँ के संसाधनों का इतना इस्तेमाल कर लिया कि वो उनके पास इतना संसाधन बचे ही नहीं कि वो जो है अपने आप को अपने मतलब उद्योग को बढ़ावा दे सके। ठीक, और इसी वजह से जो है, यही वजह है कि जो विकास देश है, विकास विकसित देश है, उन्होंने उन उनकी वजह से ही तीसरे दुनिया के जो अविकसित देश हैं वो पाए जाते हैं। ठीक, अल्प विकास वाले देश जो है वो तीसरी दुनिया के वो पाए जाते हैं। यानी कि जो अंडर डेवलप कंट्रीज हैं, यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, वो किन की वजह से हैं, जो डेवलप कंट्रीज हैं, क्योंकि डेवलप कंट्रीज ने क्या किया है, उनके ही रॉ मटेरियल को इस्तेमाल करके खुद डेवलप हो गए हैं और उनको जो है पीछे छोड़ दिया।
Origin of the theory, सिद्धांत की उत्पत्ति कैसे हुई थी? In nineteen sixteen Vladimir Lenin posited that advanced and capitalist nation would absorb the wealth of underdeveloped nation. तो ये लेनिन क्या कहते हैं, उन्नीस सौ सोलह में लेनिन ने क्या कहा था कि जो एडवांस कैपिटलिस्ट नेशन है वो क्या करेंगे, वो जो अंडर डेवलप की वेल्थ है उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे, मतलब उस उन सारे वेल्थ को जो है वो इस्तेमाल कर लेंगे। ठीक, तो एक तरह से उनको एक्सप्लॉइट करेंगे, जो अंडर डेवलप नेशन है उनको एक्सप्लॉइट करेंगे और उनके सारी वेल्थ को, सारे रॉ मटेरियल को ये जो डेवलप कंट्रीज हैं, जो कैपिटलिस्ट कंट्रीज हैं, वो इस्तेमाल कर लेंगे। ये लेनिन का मानना था। उन्नीस सौ सोलह में ही इन्होंने ये बात कही। यहाँ से इस थ्योरी का मतलब Dependency theory की शुरुआत यहीं से होती है। ठीक, ओरिजिन ऑफ the theory, सिद्धांत की उत्पत्ति कैसे हुई? सबसे पहले लेनिन ने उन्नीस सौ सोलह में ये कहा कि जो भी कैपिटलिस्ट कंट्रीज हैं या कैपिटलिस्ट नेशन है वो क्या करेंगे, वो जो अंडर डेवलप के नेशन अंडर डेवलप नेशन है उनके वेल्थ को वो एब्जॉर्ब कर लेंगे। ठीक, उनके वेल्थ को वो एब्जॉर्ब कर लेंगे। सिद्धांत की उत्पत्ति कैसे हुई थी? लेनिन ने कहा कि उन्नत और पूंजीवादी राष्ट्र अविकसित देशों की संपत्ति को अवशोषित करेंगे। ठीक, तो लेनिन ने ये कहा कि उन्नत और पूंजीवादी जो राष्ट्र हैं वो क्या करेंगे, वो हमेशा अविकसित देशों की जो संपत्ति है उसको अवशोषित करेंगे। अवशोषित करना मतलब उसका इस्तेमाल वो कर लेंगे, ठीक, पूरी तरीके से उसको इस्तेमाल कर लेंगे और वो सारे जो रॉ मटेरियल हैं, जो सारे संसाधन हैं, उन सबको ये बर्बाद कर देंगे। ठीक, ये किसका मानना था? ये लेनिन का मानना था। तो यहाँ से इस सिद्धांत की शुरुआत होती है। ठीक, However, the official origin of dependency theory is identified as nineteen forty-nine. लेकिन dependency theory की जो ऑफिशियल ओरिजिन मानी जाती है वो नाइनटीन फोर्टी नाइन से ही मानी जाती है। ठीक, क्योंकि उन्होंने dependency theory के नाम पे ये बात नहीं कही, ऐसे जनरली कहा था उन्होंने, dependency theory के नाम पे नहीं कहा था। तो ऑफिशियली जो dependency theory start हुई है वो कब स्टार्ट हुई है? वो नाइनटीन फोर्टी नाइन में स्टार्ट हुई। When the German-born British economist Hans Singer and Argentine uh, economist Raul Prebisch published two paper. जब इन दोनों ने जो है दो पेपर पब्लिश किया था, एक सिंगर और एक प्रीबिस ने। ठीक, सिंगर और प्रीबिस ने जब एक साथ जो है पेपर दो पेपर पब्लिश किया था, तब से इस थ्योरी की यानी कि Dependency theory की शुरुआत हुई थी। हालांकि निर्भर सिद्धांत की निर्भरता सिद्धांत की आधिकारिक उत्पत्ति उन्नीस सौ उनचास में हुई, उनचास के रूप में पहचानी जाती है। क्यों? क्योंकि जो लेनिन ने बात कही थी वो जनरली कहा था, समान तौर पे कहा था, उन्होंने निर्भरता सिद्धांत के लिए नहीं कहा था ये बात। ठीक, हालांकि उनकी थ्योरी जो है वो डायरेक्ट निर्भरता सिद्धांत पे ही डिपेंड करती है, लेकिन उन्होंने ये बात समान रूप से कहा था। तो ज़्यादातर जो थ्योरी की आ, मतलब आधिकारिक रूप से जो उत्पत्ति हुई है वो उन्नीस सौ उनचास में हुई है। कब हुई है? जब जर्मन में जन्मे ब्रिटिश अर्थशास्त्री सिंगर और अर्जेंटीना के अर्थशास्त्री राउल प्रेबिस ने दो पत्र प्रकाशित किए थे। इन दोनों ने दो पत्र प्रकाशित किए थे, तब से जो है Dependency theory की शुरुआत हुई थी, यानी कि निर्भरता सिद्धांत की शुरुआत हुई थी। In their paper, the two economists observed that underdeveloped nations could buy progressively, progressively fewer manufactured products from developed nations in exchange for the export of their raw material. तो इस पेपर में उन्होंने क्या बात कही थी? The two economists observed that दो, दोनों इकोनॉमिस्ट ने क्या ऑब्जर्व किया था कि underdeveloped nation could buy progressively fewer manufactured product from their from developed nation in exchange for the export of their raw materials. ठीक, तो जो वो रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसके बदले में वो बहुत कम प्रोडक्ट खरीद पाते हैं। सपोज करिए उन्होंने रॉ मटेरियल इतना भेजा था कि उससे सौ प्रोडक्ट बन सकते थे। ठीक, उन्होंने कोई रॉ मटेरियल इतना भेजा था कि उससे सौ प्रोडक्ट बन सकते थे। मैं एग्जांपल देखिए इसलिए समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि उन्होंने पेपर में क्या ऑब्जर्व किया। ठीक, तो अगर ऐसे कोई रॉ मटेरियल वो भेज रहे हैं जिससे सौ प्रोडक्ट बन सकते थे, लेकिन उसके बदले में, उस रॉ मटेरियल के बदले में उनको जितना पैसा मिल रहा है उस पैसे में वो सिर्फ चार या पांच मटेरियल ही खरीद पा रहे हैं, चार या पांच प्रोडक्ट ही खरीद पा रहे हैं। हालांकि उन्हीं के रॉ मटेरियल से वो प्रोडक्ट बना है, लेकिन वो प्रोडक्ट सौ बनने के बाद उसकी कीमत इतनी ज़्यादा बढ़ा दी गई कि अब वो जो है जितनी कीमत उनको रॉ मटेरियल से मिली थी उससे पाँच या छः ही वो खरीद पा रहे हैं। ठीक, तो यही वो उन्होंने इस पेपर में ऑब्जर्व किया था और धीरे धीरे जो है ये हमेशा डिपेंड ही रहे। अगर उनको सौ के बदले अगर नब्बे मिल जाए, पंचानवे मिल जाए, खाली वही पाँच कटे तो क्या हो, तो ये हमेशा अपने ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट खरीद सकते थे, लेकिन कुछ बहुत ही कम प्रोडक्ट इनको उस कीमत में मिल रहा था। ठीक, इसी वजह से ये हमेशा डिपेंड रहे किस पे, जो डेवलप नेशन है वहाँ पे, जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है उस पर डेवलप हो, उस पर हमेशा ये डिपेंडेंट है। This notion earned the appellation the Prebisch Singer thesis. और इस नोशन को कि मतलब कि जो आ, अंडर डेवलप कंट्रीज हैं वो डेवलप कंट्रीज से अपने रॉ मटेरियल के बदले में बहुत कम मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। इस थ्योरी को प्रेबिस सिंगर थेसिस कहा जाता है। ठीक, तो कभी कभी डायरेक्ट आपसे पूछ लेता है कि प्रेबिस सिंगर थेसिस किसकी, तो ये आप याद रखिएगा, या प्रेबिस सिंगर थेसिस का मतलब क्या है ये भी पूछ सकता है आपसे, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। This notion earned the appellation the Prebisch Singer thesis. इस नोशन को क्या कहा जाने लगा? प्रेबिस सिंगर थेसिस। अपने पत्रों में दो अर्थशास्त्री ने देखा, दोनों अर्थशास्त्री ने ये देखा कि जो विकसित राष्ट्र हैं अपने कच्चे माल, अविकसित राष्ट्र हैं अपने कच्चे माल के निर्यात के बदले विकसित देशों से उत्तरोत्तर कम निर्मित उत्पाद खरीद सकते हैं, मतलब कि कम से कम वो निर्मित उत्पाद इससे खरीद पाते हैं। ठीक, जो भी वो आ, कच्चे माल भेजते हैं उससे बहुत कम जो उससे बने हुए उत्पाद हैं वो खरीद पाते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था कि अगर कोई ऐसा आ, कच्चा माल वो भेज रहे हैं जिससे सौ जो है उत्पाद बन रहे हैं, उन उत्पाद उन सौ उत्पादों में से उनको उनको मतलब कच्चे माल के बदले में इतना कम पैसा मिलता था कि वो चार या पांच उत्पाद ही खरीद पाते थे। जो निर्मित उत्पाद हैं वो चार या पांच ही खरीद पा रहे हैं। इसीलिए ये हमेशा जो विकसित देश हैं उस पर हमेशा डिपेंड रहते थे, निर्भर रहते थे। और इस धारणा को प्रीविस सिंगर थीसिस की पदवी अर्जित की थी। मतलब इस इस धारणा को क्या माना जाता है? प्रीविस सिंगर सिंगर थीसिस माना जाता है। ठीक, तो ये भी कभी कभी पूछता है कि प्रीविस सिंगर थीसिस किससे रिलेटेड है, तो ये Dependency theory से रिलेटेड है, निर्भरता सिद्धांत से रिलेटेड है, ये आप याद रखिए। Frank believed that underdeveloped results from the unequal distribution of resources and exploitation of the less developed and emerging countries by the more developed countries through the so-called metropolis satellite uh, metropolis polis satellite uh, relation theory. ठीक, तो फ्रैंक क्या बिलीव करते हैं that underdeveloped uh, development result from the unequal distribution of resources. Under development किस कैसे होता है? अन जब अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज होता है तब अंडर डेवलपमेंट होता है, और जब रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन होता है and exploitation of the less developed and emerging countries, और जो कम डेवलप डेवलप कंट्रीज हैं या जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, इमर्जिंग कंट्रीज मतलब जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनके एक्सप्लॉयटेशन के जरिए, ठीक, उनके एक्सप्लॉयटेशन के जरिए क्या होता है, अंडर डेवलपमेंट आता है। ठीक, by the more developed countries through the, अब ये एक्सप्लॉयटेशन कौन करता है, जो मोर डेवलप कंट्रीज होती हैं, यानी कि डेवलप कंट्रीज जो होती हैं वही जो है अंडर डेवलप या डेवलपिंग कंट्रीज को एक्सप्लॉइट करती हैं। ठीक, और इसी वजह से अंडर डेवलपमेंट की कंडीशन आती है। ठीक, थ्रू the so called, अब ये किसके जरिए एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, metropolis satellite relation, metropolis satellite relation के जरिए, इस थ्योरी के जरिए जो है ये एक्सप्लॉइट करते हैं इसको, जो डेवलपिंग नेशन है या अंडर डेवलप नेशन है उनको। ठीक, इस नाम पे वो जो है उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, उनके रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन करते हैं मेट्रोपोलिस सैटेलाइट रिलेशन के नाम पे। ठीक है, फ्रैंक का मानना है कि तथाकथित मेट्रोपोलिस सैटेलाइट संबंध सिद्धांत के माध्यम से, तो जो तथाकथित मेट्रोपोलिस सैटेलाइट संबंध है, इस सिद्धांत के माध्यम से जो अधिक विकसित देश हैं वो क्या करते हैं, अधिक विकसित देशों द्वारा कम विकसित और उभरते देशों के संसाधनों के अपमान वितरण और शोषण से अविकसितता का परिणाम है। ठीक, अविकसितता का परिणाम है। ठीक, तो फ्रैंक का ये मानना है कि अविकसितता कैसे आती है, जब जो है आप एक तथाकथित सिद्धांत ले आते हैं मेट्रोपोलिस सैटेलाइट संबंध के नाम पे, और इसके नाम पे जो विकसित देश हैं वो क्या करते हैं, जो विकासशील देश हैं या जो अविकसित देश हैं उनके संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं और उनका शोषण करते हैं, तभी अविकसितता आती है। ठीक, तभी क्या आती है, अविकसितता आती है, और इसके जरिए ही जो है जो विकसित नेशन है वो अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा विकसित करते रहते हैं। ये फ्रैंक का मानना है। ठीक, Frank rejects the development belief promoted by Rostow that an accurate way to explain development is to look at the past experience of countries in North America and Europe. Frank Rostow द्वारा प्रचलित विकास के विश्वास को खारिज करते हैं कि विकास की व्याख्या करने का एक सटीक तरीका उत्तरी अमेरिका और यूरोप के देशों के पिछले अनुभवों को देखना। ठीक, तो रोस्टो का जो डेवलपमेंट थ्योरी थी, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट थ्योरी थी रोस्टो की, वो उसको ये फ्रैंक जो है रिजेक्ट करते हैं। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट थ्योरी क्या थी रोस्टो की, वो कहते थे कि हिस्टोरिकली जो है वो डेवलप करते हैं, उनका पास्ट एक्सपीरियंस ही ऐसा होता है कि वो अभी डेवलप कहलाए कहलाते हैं। ठीक, मतलब उन्होंने पास्ट में इस तरह की इस तरह इस तरह की चीज़ों को एक्सपीरियंस किया है जिसकी वजह से आज वो डेवलप, मतलब वो खुद से डेवलप हुए। ठीक, इस चीज़ को फ्रैंक रिजेक्ट करते हैं और ये कहते हैं कि इन्हों ये डेवलप कैसे हुए हैं, ये एक्सप्लॉइट करके डेवलप हुए। ठीक, जो अंडर डेवलप कंट्रीज हैं या डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके उनके रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करके ये डेवलप हुए। ठीक, ऐसे ही नहीं डेवलप हो गए। तो रोडशो की थ्योरी क्या थी कि आ, कुछ कंडीशंस होती हैं जिस कंडीशन के थ्रू जो है कोई भी डेवलप कोई भी नेशन जो है डेवलप करता है। ठीक, तो पहले आ, क्या था, प्रिमिटिव सोसाइटी। ठीक, उसके बाद जो है pre condition to take off, take off, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा है, ये रोड शो का था। इस चीज़ को ये रिजेक्ट करते हैं फ्रैंक और कहते हैं कि ये जो है आ, गलत है कि ये कहना कि मतलब जो भी अगर आपको एक्सप्लेन करना है डेवलपमेंट को तो आप जो है पास्ट एक्सपीरियंस को, कंट्रीज़ के पास्ट एक्सपीरियंस को देखें, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के, तो ये गलत है, इसको जो है रिजेक्ट करते हैं फ्रैंक। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि रोस्टो की जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट थ्योरी थी उसको किसने रिजेक्ट किया था, तो ये फ्रैंक ने किया। फ्रैंक रोस्ट्रो रोस्टो द्वारा प्रचारित विकास के विश्वास को खारिज करते हैं। तो रोस्टो ने जो विकास के विश्वास को विकास के विश्वास के बारे में बात की थी उस चीज़ को फ्रैंक जो है वो खारिज करते हैं और ये कहते हैं कि जो उन्होंने कहा था कि विकास की व्याख्या करने का एक सटीक तरीका उत्तरी अमेरिका और यूरोप के देशों के पिछले अनुभवों को देखना, ठीक, ये इस चीज़ को, इस विश्वास को वो फ्रैंक जो है वो खारिज करते हैं। On the other hand, Frank believes that believes that holding such views created numerous misconceptions. और ये कहते हैं कि इस तरह का बिलीफ रखना जो है बहुत सारे मिसकंसेप्शन को जो है वो जन्म देता है, बहुत सारे मिसकंसेप्शन को क्रिएट करता है। ठीक, नासमझी को, बहुत ज़्यादा नासमझी को ये क्रिएट करता है। And prevent an accurate view of contemporary development from emerging. ठीक, और जो है ये क्या करते हैं, ये रोकते हैं जो अभी कंटेम्प्रेरी डेवलपमेंट है उसको। ठीक, दूसरी ओर फ्रैंक का मानना है कि इस तरह के विचार रखने से कई गलत धाराएं धारणाएं पैदा होती हैं और समकालीन विकास के सटीक दृष्टिकोण को उभरने से रोकता है। ठीक, तो अभी के डेवलपमेंट का जो व्यू है उसको शुरू होने से ये रोकता है। इस तरह का बिलीफ जो है उसको शुरू होने से रोकता है। समकालीन विकास के सटीक दृष्टिकोण को उभरने से ये रोकता है। ये फ्रैंक का मानना था कि इस तरह का विश्वास रखना जो है इसकी वजह से एक गलत धारणाएं पैदा होती हैं, ठीक। और ये जो समकालीन विकास है, सटीक दृष्टिकोण है, समकालीन विकास के जो सटीक दृष्टिकोण है उसको उभरने से ये रोकता है, ठीक। इसी से Dependency theory से रिलेटेड है वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, विश्व प्रणाली सिद्धांत। अब ये किसने दिया था वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी या विश्व प्रणाली सिद्धांत? ये इमैनुअल वॉस्टीन ने दिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए, लगभग सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, चाहे बोर्ड में ही पूछा गया हो लेकिन पूछे जरूर जाते हैं क्वेश्चन। वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ठीक। तो यहाँ से आपको एक क्वेश्चन तो मिल ही जाएगा। वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी, विश्व प्रणाली सिद्धांत, Immanuel Wallerstein develop world system theory and its three level hierarchy. तो इन्होंने जो है वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी को डेवलप किया है और इसकी तीन हायरार्की को भी डेवलप किया है। विश्व प्रणाली सिद्धांत, इमैनुअल वॉस्टीन ने विश्व प्रणाली सिद्धांत और इसकी तीन स्तरीय पदानुक्रम पदानुक्रम विकसित किए, ठीक। तीन स्तरीय पदानुक्रम को भी विकसित किया है और इस थ्योरी को भी, इस सिद्धांत को भी उन्होंने विकसित किया है, ठीक। तो सबसे पहला चरण कौन सा आता है, सबसे पहला स्तर कौन सा आता है? पेरिफेरल यानी कि परिधीय। पेरिफेरल यानी कि परिधि। पेरिफेरल में क्या आता है? Peripheral countries are development on core countries for capital and have under developed industry. ठीक, तो ये कहते हैं कि पेरिफेरल कंट्रीज कौन सी कंट्रीज हैं? ये are depend on core countries, ये ज़्यादातर डिपेंड होती है किस पे? कोर कंट्रीज पे, ठीक। ये ज़्यादातर किस कंट्रीज पे डिपेंड होती है? कोर कंट्रीज पे डिपेंड होती है। तो पेरिफेरल कंट्रीज वो हैं जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक, जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, अविकसित देश हैं, वो पेरिफेरल कंट्रीज में आ जाते हैं। तो ये हमेशा कोर कंट्रीज पे डिपेंड होते हैं। कोर कंट्रीज कौन है? जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो कोर कंट्रीज हैं। तो ये हमेशा कोर कंट्रीज पे डिपेंड होते हैं। किस लिए डेवलप होते, किस लिए डिपेंड होते हैं? फॉर कैपिटल, कैपिटल के लिए। And have under developed industries, और इनके पास जो इंडस्ट्रीज हैं वो अंडर डेवलप्ड इंडस्ट्रीज हैं, ठीक। तो ये पेरिफेरल कंट्रीज, आप इससे समझिए कि ये अंडर डेवलप्ड कंट्रीज आती हैं जो हमेशा डेवलप्ड कंट्रीज पर डिपेंड होती है, किस लिए? कैपिटल के लिए, और इनके पास अंडर डेवलप्ड इंडस्ट्रीज होती है। परिधीय जिसको कहा जाता है, पेरिफेरल को परिधीय कहा जाता है। परिधीय का क्या मतलब है? परिधीय देश पूंजी के लिए मुख्य देशों पर निर्भर होते हैं, ठीक। तो परिधीय देश जो है मुख्य देशों पर निर्भर होते हैं। किस लिए निर्भर होते हैं?
पूंजी के लिए, ठीक, मुख्य देशों पर निर्भर होते हैं, लेकिन किस लिए होते हैं? पूंजी के लिए निर्भर होते हैं और अविकसित उद्योग हैं। और ये क्या है? अविकसित उद्योग होते हैं, ठीक, ये अविकसित उद्योग होते हैं। परिधीय देश पूंजी के लिए मुख्य देशों पर निर्भर होते हैं और इनके पास जो है अविकसित उद्योग होते हैं, ठीक। कोर कंट्रीज क्या हैं? डेवलप कंट्रीज कहलाती हैं। डेवलप कंट्रीज को इन्होंने, इमैनुअल वास्टिन ने कोर कंट्रीज कहा है। डिस्क्राइब डोमिनेंट कैपिटलिस्ट कंट्रीज, ये कोर कंट्रीज में कौन से लोग आते हैं? डोमिनेंट कैपिटलिस्ट कंट्रीज आती हैं, ठीक। Which exploit the peripheral countries, और ये क्या करते हैं? जो पेरिफेरल कंट्रीज हैं उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, किस लिए? For labour and raw material, उनके लेबर के लिए और रॉ मटेरियल के लिए। जैसे आपने देखा होगा जो बहुत गरीब कंट्रीज होती हैं वहाँ से लोग जो है बाहर जाते हैं काम करने, जो डेवलप कंट्रीज होती हैं वहाँ पे जाके काम करते हैं, ठीक। तो उनको एक्सप्लॉइट करती हैं किस लिए? लेबर के लिए और रॉ मटेरियल के लिए। पेरिफेरल मतलब परिधि होता है, ठीक। ये टर्म उन्होंने दिया था, तो इसकी मीनिंग क्या होती है ये आप देख लीजिए क्या होता है, ठीक। वैसे पेरिफेरल मतलब ऐसी कंट्रीज होती हैं जो डिपेंडेंट कंट्रीज होती हैं, जो अंडर डेवलप कंट्रीज होती हैं, ठीक। परिधीय देश वो होते हैं जो पूंजी के लिए दूसरे देशों पर निर्भर होते हैं, मुख्य देशों पर निर्भर होते हैं, विकसित देशों पर निर्भर होते हैं, ये कह सकते हैं, ठीक। कोर कंट्रीज वो हैं जो डोमिनेंट कैपिटलिस्ट कंट्रीज होती हैं, जो क्या करती हैं? पेरिफेरल कंट्रीज को क्या करती हैं? ये एक्सप्लॉइट करती हैं। किस लिए एक्सप्लॉइट करती हैं? उनके लेबर के लिए और रॉ मटेरियल के लिए। तो रॉ मटेरियल के लिए भी एक्सप्लॉइट करती हैं और लेबर के लेबर के लिए भी एक्सप्लॉइट करती हैं। प्रमुख पूंजीवादी देश का वर्णन करता है जो श्रम और कच्चे माल के लिए परिधीय देशों का शोषण करते हैं। तो प्रमुख देश जो होते हैं वो कौन से होते हैं? प्रमुख पूंजीवादी देशों का वर्णन करता है। तो ये ऐसे पूंजीवादी देशों का वर्णन करता है जो श्रम और कच्चे माल के लिए परिधीय देशों का शोषण करते हैं। तो ये क्या करते हैं? जो परिधीय देश होते हैं उनका शोषण करते हैं, ठीक। किस लिए करते हैं? श्रम के लिए और कच्चे माल के लिए, श्रम के लिए और कच्चे माल के लिए उनका शोषण किया जाता है। नेक्स्ट आता है सेमी पेरिफेरल कंट्रीज, ठीक। सेमी पेरिफेरल में आ जाएगा जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो सेमी पेरिफेरल में आ जाते हैं। सेमी पेरिफेरल में जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो आते हैं, ठीक।
अर्ध परिधीय देश जिसको कहते हैं, सेमी पेरिफेरल को अर्ध परिधीय देश कहेंगे। ठीक, countries that share characteristics of both core and peripheral countries. तो ऐसी कंट्रीज जिनके पास कोर कंट्रीज की भी कैरेक्टरिस्टिक होती है और पेरिफेरल कंट्रीज की भी कैरेक्टरिस्टिक होती है, मतलब कि ये अपने कच्चे माल को और लेबर को, अपने रॉ मटेरियल को और लेबर को बाहर तो ट्रांसफ़र करते हैं, लेकिन इनके यहाँ भी कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज होती हैं जो प्रोडक्शन का काम करती हैं, कुछ इनके पास डेवलप्ड इंडस्ट्रीज होती हैं, ठीक, बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं लेकिन कुछ होती हैं। तो इनके पास जो है दोनों कैरेक्टरिस्टिक होती हैं, कोर कंट्रीज़ की भी कैरेक्टरिस्टिक होती हैं और पेरिफेरल कंट्रीज़ की भी कैरेक्टरिस्टिक होती हैं। जैसे आप कह सकते हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होती हैं, जैसे india, india में बहुत सारी चीज़ों का प्रोडक्शन होता है, लेकिन यहाँ से लेबर जो है और रॉ मटेरियल ट्रांसफ़र भी होते हैं दूसरी कंट्रीज़ को, जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उनको। ठीक, तो semi peripheral semi peripheral countries वो कंट्रीज आती हैं जिनके पास दोनों की कैरेक्टरिस्टिक होती है, चाहे वो कोर की कैरेक्टरिस्टिक हो चाहे पेरिफेरल कंट्रीज की कैरेक्टरिस्टिक्स हो। ठीक, तो सेमी पेरिफेरल यानी कि अर्ध परिधीय देश वो देश होते हैं जिनके पास कोर और परिधीय दोनों देशों की विशेषताओं को साझा करते हैं। तो ये क्या करते हैं, दोनों देशों की जो विशेषताएं हैं उसको साझा करते हैं। तो परिधीय देश क्या है, ये रॉ मटेरियल और अपने लेबर को जो मतलब कच्चे माल होते हैं और अपने श्रम को बाहर भेजते हैं, जो विकसित देश है उनको भेजते हैं। ठीक, और उसके बदले में और दूसरी चीज़ क्या करते हैं, ये कोर कंट्रीज की भी विशेषताएं इनके पास होती हैं। ठीक, यानी कि मुख्य देश की भी विशेषताएं होती हैं। मुख्य देश क्या करते हैं, वो प्रोडक्शन करते हैं, उत्पाद करते हैं, उत्पादन के कुछ उनके पास साधन होते हैं। तो ऐसी कंट्रीज में भी, सेमी पेरिफेरल कंट्रीज में यानी अर्ध अर्ध परिधीय जो देश हैं उनके पास भी इस तरह की उस विशेषताएं होती हैं कि ये कुछ ना कुछ उत्पादन करते हैं। ठीक, तो दोनों कैरेक्टरिस्टिक है, इसीलिए इसको अर्ध परिधीय कहा जाता है। वेबिनार आपको ज्वाइन करना चाहिए था, वेबिनार कल हुआ था, इसके बारे में क्या हुआ क्या नहीं वो बताना तो पूरी क्लास चली जाएगी इसमें, क्योंकि आपको ज्वाइन करना चाहिए था अगर आपने नहीं किया था तो। उसमें आपको जे आर एफ किस तरह से आप क्वालिफाई कर सकते हैं, आपकी दो महीने के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जे आर एफ क्वालिफाई करने के लिए, वो सारी चीज़ें बताई गई थी। कुछ टीचरों ने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया था कि किस तरह से उन्होंने जो है पढ़ाई वगैरह की है। और दूसरी चीज़ जो भी मतलब ऑफर्स वगैरह भी बताए गए थे और जो नए कोर्स लॉन्च हो रहे हैं उन सब के बारे में बताया गया था। बाकी पूरा डिटेल में तो नहीं बता बताया जा सकता यहाँ पे।
ठीक, तो सेमी पेरिफेरल कंट्रीज पता चल गया क्या होता है। यहाँ पे देखिए बना हुआ है चार्ट, इसको आप समझने की कोशिश करिए। ठीक, तो सबसे ऊपर होता है क्या, पेरीफेरी, फिर बीच में होता है सेमी पेरीफेरी, फिर आ, सबसे नीचे होता है कोर। ठीक, सबसे बीच में क्या होता है, सेंटर में क्या होता है, कोर होता है, उसके ऊपर सेमी पेरीफेरी होता है, उसके ऊपर पेरीफेरी होता है। ठीक, तो यहाँ पे एरो बना हुआ है, देखिए जो कोर कंट्रीज होती हैं वो गुड्स गुड्स को जो है ट्रांसफर करती हैं सेमी पेरीफेरी कंट्रीज को और पेरीफेरी कंट्रीज को, लेकिन उसके बदले में ये क्या लेती हैं, रिसोर्सेस को लेती हैं। ठीक, उसके बदले में क्या करती हैं, ये रिसोर्सेज को लेती हैं। ठीक, उसके बदले में ये रिसोर्सेज को लेती हैं पेरीफेरी से। यहाँ पे देखिए पेरीफेरी से रिसोर्सेज ले रही है, गुड्स जो है ट्रांसफर कर रहे हैं पेरीफेरी को और रिसोर्सेज ले रहे हैं पेरीफेरी पेरीफेरी से। ठीक, लेकिन जो सेमी पेरीफेरी और जो पेरीफेरी कंट्रीज होती हैं, यहाँ पे सेमी पेरीफेरी है। ठीक ठीक है, फिर से समझाता हूँ मैं। कोर कंट्रीज जो होती हैं वो क्या करती हैं, सेमी पेरीफेरी को गुड्स जो गुड्स होते हैं यानी कि मैन्युफैक्चर्ड गुड्स होते हैं वो ट्रांसफ़र करते हैं और उसके बदले में वहाँ से जो रिसोर्सेज होते हैं उसको लेते हैं। और कोर कोर कंट्रीज जो है पेरीफेरी को जो मैन्युफैक्चर्ड गुड होते हैं वो ट्रांसफ़र करते हैं, यहाँ पे देखिए। ठीक, और उसके बदले में ये रॉ मटेरियल्स और रिसोर्सेज को कोर कंट्रीज तक भेजते हैं। ठीक, इसी तरह से होता रहता है, यही जो है वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी कहती है। समझ में आ रहा है चार्ट, बताइए एक बार। तो ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं। In contrast to dependency theory, however, this model recognizes the minimal benefit that are enjoyed by low status countries in the world system.
तो ये जो है Dependency theory के बदले में ये थ्योरी दी गई थी। हालांकि ये जो मॉडल है ये इससे बहुत कम बेनिफिट मिलता है जो लो स्टेटस कंट्रीज हैं, वर्ल्ड सिस्टम में जो भी लो स्टेटस कंट्रीज हैं उनके लिए बहुत कम बेनिफिट मिलता है इससे, जो वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी है उस उससे। ठीक है, निर्भरता सिद्धांत के विपरीत हालांकि ये मॉडल उन न्यूनतम लाभों को पहचानता है जो विश्व व्यवस्था में निम्न स्थानिक स्थिति वाले देश द्वारा प्राप्त की जाती है। ठीक, कोर कंट्रीज, अब कोर कंट्रीज कौन कौन सी होती हैं? एग्जाम्पल है यू एस, जापान और जर्मनी। ठीक, कोर कंट्रीज में यू एस, जापान और जर्मनी है क्योंकि ये डेवलप नेशन है। ठीक, यानी कि मुख्य देश कौन कौन से हैं, जैसे यू एस, जापान और जर्मनी। देखिए, स्टडी करने के लिए तो आपको सबसे पहले तो आपको फर्स्ट पेपर में देखना है, क्योंकि आपका सेकंड पेपर तो कहीं ना कहीं से हो ही जाता है, क्योंकि सेकंड पेपर आपने पी जी में भी पढ़ा होगा, यू जी में भी पढ़ा होगा, तो इतना मजबूत रहता है कि आप अगर थोड़ा बहुत भी पढ़ते हैं तो हो जाता है। फर्स्ट पेपर पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, तो आपको अभी से उठा के देखना है सिलेबस। सबसे पहले सिलेबस प्रिंट करा के रखिए आप अपने पास, और उसमें देखिए कि कौन कौन सी चीज़ें आपको नहीं आती, वो टिक करिए, और वही जो है आपको पूरा ये जो अक्टूबर है वो पूरा आपको वही पढ़ना है। ठीक, जो आपको आपका जो भी कमज़ोर एरिया है, जो भी वीकनेस है जिसमें, जिस सब्जेक्ट में, जिस टॉपिक में, वो आप पढ़िए पूरा अक्टूबर। ठीक, और प्लस आप अपना जो सेकंड पेपर है उसको भी पढ़िए, जो आपका वीक है वो पढ़ते रहिए। और पी डी एफ प्लस आप क्लास तो कर ही रहे हैं, पी डी एफ आपको मिलती रहती है, वो पढ़ते रहिए, वो पढ़ ही रहे हैं आप लोगों को। ठीक, तो उसके साथ साथ दो ये दो चीज़ें आपको पूरा अक्टूबर करनी है। अभी क्वेश्चन नहीं सॉल्व करना है आपको कोई भी। जब ये हो जाए, क्योंकि जब आपके पास कुछ मटेरियल होते हैं आपके माइंड में, उसके बाद जब आप क्वेश्चन करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें समझ में भी आने लगती हैं। ठीक, फिर आपको वो क्वेश्चन दोबारा नहीं करना पड़ता। अभी क्या करेंगे, अभी जब क्वेश्चन करते हैं आप और आपके माइंड में वो सारी चीज़ें, वो कॉन्सेप्ट जब क्लियर नहीं होते हैं, तो उस वक्त आपको क्या करना होता है, उस वक्त आप रटते हैं उस चीज़ को, उस क्वेश्चन को रटते हैं। लेकिन जब कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो उस क्वेश्चन का आंसर आपको पता चलते ही आपको वो याद हो जाता है, वो रटना नहीं पड़ता है उसको। तो ये तरीका है। फिर पूरा नवंबर आपको क्वेश्चन करना है, रिवीजन करना है, बस। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको नवंबर में करना है। एटलीस्ट पेपर वन से आप कम से कम हज़ार डेढ़ हज़ार क्वेश्चन करके जाइए और पेपर टू से हज़ार डेढ़ हज़ार क्वेश्चन करके जाइए। हम लोग वैसे भी टारगेट बनाए हैं कि नवंबर में ही हम लोग कम से कम जो है ढाई हज़ार क्वेश्चन करेंगे और मॉक टेस्ट के जरिए हम लोग एक हज़ार क्वेश्चन कवर करेंगे। तो तकरीबन आपको इस क्विज के जरिए, मॉक टेस्ट के जरिए और pyq की क्लास के जरिए या क्वेश्चन की क्लास के जरिए हम लोग पाँच से छः हज़ार क्वेश्चन पेपर टू के कराएंगे। पेपर वन के अगर आपने कोर्स ज्वाइन किया है तो वो भी यही इसी तर्ज पे चलेगा, अगर नहीं किया है तो आपको इतने क्वेश्चन कम से कम सॉल्व करके जाने हैं। और ये कब होगा? जब आप पूरा अक्टूबर जो है अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करके जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन को रट के कभी नहीं याद कर सकते। ठीक, जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं तो क्वेश्चन को वैसे भी रटना नहीं पड़ता। यही तरीका है, दो महीने की स्ट्रेटजी यही हो सकती है और कुछ नहीं हो सकता इसमें। पेरिफेरल कंट्रीज, अब यहाँ पे कोर कंट्रीज के एग्जाम्पल दिए हैं यू एस, जापान और जर्मनी। कोर देश कौन कौन से होते हैं? यू एस, जापान और जर्मनी। पेरिफेरल कंट्रीज कौन सी है? अफ्रीकन कंट्रीज, इसमें ज़्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज हैं जो लो इनकम कंट्रीज होती हैं in South America. Low income countries in South America and African countries, ये सारी कंट्रीज जो है वो पेरिफेरल कंट्रीज में आ जाती हैं। परिधीय देश, उदाहरण के लिए अधिकांश अफ्रीकी देश और दक्षिण अमेरिका में कम आय वाले देश, ठीक, तो ये सारे परिधीय देश में आ जाते हैं। सेमी पेरिफेरल कंट्रीज कौन सी होती हैं? एग्जाम्पल है South Korea, Taiwan, Mexico, Brazil, India, Nigeria, South Africa. तो जो भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो सेमी पेरिफेरल कंट्रीज में आ जाएंगी, जैसे South Korea, Taiwan, Mexico, Brazil, India, Nigeria, South Africa. अर्ध परिधीय देश जैसे दक्षिण Korea, Taiwan, Mexico, Brazil, Bharat, Nigeria, दक्षिण अफ्रीका, ये सारी चीजें आ जाती हैं अर्ध परिधीय देश में। ठीक, तो यहाँ तक हम लोग Dependency Theory और वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी कर चुके हैं, जिसमें हम लोग डिपेंड वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी में इमानुअल इमैनुअल वास्टिन के बारे में पढ़ा है, ठीक, इन्होंने ही डेवलप किया है थ्योरीज को। एजी फ्रंक, लेनिन, इन सब के बारे में हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक। और एक सिद्धांत क्या था, फेबिस सिंगर थेसिस जो जो कहलाती है, ठीक, वो हम लोगों ने पढ़ा, फेबिस सिंगर थेसिस, ठीक। अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Population theory.
हाँ, रिसर्च वाली यूनिट जो है हम लोग रिवाइज करेंगे नवंबर में, हम लोग रिवीजन ही स्टार्ट करेंगे। यूनिट वाइज रिवीजन होगा और यूनिट वाइज क्वेश्चन भी होंगे, तो वो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। रिवीजन के साथ साथ वो हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे यूनिट वाइज और यूनिट वाइज ही रिवीजन होगा। ठीक, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Population theory, जो कि सबसे पहला इसमें आता है माल्थुसियन थ्योरी। ठीक, आपने पढ़ा होगा माल्थुसियन थ्योरी के बारे में पीजी में या यूजी में भी पढ़ा होगा आपने। The Malthusian theory explain that the human population grows more rapidly than food supply unit food supply until famines, war or diseases reduce the population. ठीक, तो माल्थुसियन थ्योरी क्या मानती है? माल्थुसियन थ्योरी का मा, जो माल माल्थुसियन थ्योरी है वो इस बात पे फोकस करती है कि जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो बहुत तेज़ी से ग्रोथ कर रही है फूड सप्लाई के मुकाबले में। मतलब फूड सप्लाई बहुत कम है, फूड का प्रोडक्शन बहुत कम हो रहा है, लेकिन पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। ठीक, कब तक बढ़ती रहती है? जब तक फेमाइंस नहीं आ जाते हैं, ठीक, वार नहीं होते हैं, डिजीज की वजह से जो है पॉपुलेशन में कमी नहीं आती है, तब तक ये चीज़ें चलती रहती हैं। ठीक, इसीलिए माल्थुस का ये मानना है कि जो ये सारी चीज़ें होती हैं, फेमिन्स होती हैं, वार्स हैं, डिजीज़ हैं, या मतलब ये सारी चीज़ें जिसकी वजह से पॉपुलेशन अचानक से बहुत कम हो जाती है, जैसे अभी कोरोना में बहुत सारे लोग मर गए, ठीक, तो ये कहते हैं कि एक तरह का ये पॉजिटिव चेक्स है। ठीक, नेचर खुद पॉपुलेशन को कम करता रहता है ताकि फूड की जो सप्लाई है वो मेंटेन रहे, ठीक, ताकि फूड की जो सप्लाई है वो मेंटेन रहे। ये माल्थुसियन थ्योरी का मानना है। तो ये कहते हैं कि माल्थुसियन थ्योरी जो है वो इस चीज़ पे बिलीव करती है कि पॉपुलेशन ग्रोथ जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, फूड की ग्रोथ उतना तेज़ी से नहीं बढ़ रही, जब तक कि फेमाइंस नहीं हो जाता, वार नहीं होती या डिजीज नहीं होती। ठीक, तो डिजीज, फेमाइंस और वार के जरिए जो है पॉपुलेशन अचानक से बहुत कम हो जाती है, ठीक, और फूड सप्लाई की मेंटेनेंस हो जाती है। अगर हम लोग जो है पॉपुलेशन को कंट्रोल नहीं करेंगे तो ऐसे पॉजिटिव चेक्स आते रहेंगे, ये माल्थुसियन थ्योरी का मानना है। ठीक, कि ऐसे पॉजिटिव चेक्स आते रह, रहेंगे कि मतलब जिससे पॉपुलेशन कम होती रहे, नेचर खुद पॉपुलेशन को कम करता रहता है, ये माल्थुसियन थ्योरी का मानना है। माल्थुसियन सिद्धांत का क्या मानना है?
इन्होंने समझाया कि मानव आबादी खाद्य आपूर्ति की तुलना में अधिक तेजी से बढ़ती है। ठीक, तो मानव आबादी जो है वो खाद्य आपूर्ति की तुलना में बहुत अधिक तेजी से बढ़ती है, जब तक कि अकाल, युद्ध या बीमारी जनसंख्या को कम नहीं करती। ठीक, जब तक अकाल, युद्ध या बीमारी जो है जनसंख्या को कम नहीं कर देती है तब तक ये चीज़ें बढ़ती रहती हैं। ठीक, जब तक अकाल, युद्ध या बीमारी जनसंख्या को कम ना कर दे तब तक जनसंख्या बढ़ती रहती है। किसके मुकाबले में? खाद्य आपूर्ति के मुकाबले में। ठीक, तो इन्होंने कहा कि ये जो अकाल, युद्ध और बीमारी होती है ये प्रकृति का नेचर है। ठीक, प्रकृति प्रकृति का जो है अपना ये चीज़ें मेंटेन करने का तरीका है, मतलब कि इसको संतुलन में लाने का एक तरीका है। ठीक, जब भी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो इस तरह के चेक्स आते रहते हैं। He believed that the human population has risen over past three countries centuries. ठीक, तो ये मानते हैं कि पास्ट थ्री सेंचुरीज से जो है ह्यूमन की पॉपुलेशन जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ी। सेंचुरीज मतलब हाँ सौ साल को सेंचुरी कहते हैं। ठीक, तो पिछले जो तीन सौ साल हैं इसमें पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ी है। उनका मानना था कि पिछले तीन शताब्दियों में मानव आबादी बढ़ी है, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ी। तो माल्थूस का ये मानना था कि जो आ, पिछले तीन शताब्दी हैं यानी कि तीन सौ साल से मानव पॉपुलेशन, मानव आबादी जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ी। फीचर्स ऑफ माल्थुसियन थ्योरी। अब माल्थुसियन थ्योरी के फीचर्स क्या क्या हैं, माल्थुसियन सिद्धांत की विशेषताएं क्या हैं? The main feature of the Malthusian theory are the population was growing at geometrical progression while food production was growing at arithmetical progression. तो ये कहते हैं कि जो पॉपुलेशन का ग्रोथ हो रहा है वो ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन की तरीके से ग्रोथ हो रहा है, लेकिन जो फूड का प्रोडक्शन हो रहा है वो अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन के जरिए हो रहा है। अब ये ज्योमेट्रिकल और अर्थमेटिकल क्या होता है? ज्योमेट्रिकल कहते हैं कि जब चीज़ें डबल होती जाए, मतलब जितना अभी है उसका डबल हो जाए। जैसे कि अगर आज दो हैं पॉपुलेशन तो कल चार हो गई, परसों आठ हो गई, उसके बाद सोलह हो गई, सोलह के बाद बत्तीस हो गई, बत्तीस के बाद चौंसठ हो गई, चौंसठ के बाद एक सौ अट्ठाईस हो गई। ठीक, इस तरह से पॉपुलेशन बढ़ रही है। तो माल्थूस का ये मानना था कि जो ह्यूमन पॉपुलेशन है वो किस तरह से बढ़ रही है, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में बढ़ रही है। दो से चार, चार से आठ, आठ से बारह, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौंसठ, चौंसठ से एक सौ अट्ठाईस, इस तरह से बढ़ रही है, मतलब इतना तेजी से बढ़ रही है। लेकिन जो फूड प्रोडक्शन है वो अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है। अर्थमेटिकल प्रोडक्ट प्रोग्रेशन मतलब one two three four five six seven, ठीक, इस तरह से बढ़ रहा है। ठीक, तो फर्स्ट स्टेप अगर मान लेते हैं वन है, दूसरा टू है, तीसरा थ्री है, चौथा फोर है। और पॉपुलेशन क्या है, पहला वन है, दूसरा टू हो जाएगा, तीसरा फोर हो जाएगा और चौथा जो है एट हो जाएगा, पांचवा सिक्सटीन हो जाएगा, छठा जो है थर्टी टू हो जाएगा। तो इस तरह से पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और फूड प्रोडक्शन बहुत स्लो स्पीड से चल रहा है। तो इसी को कहते हैं अर्थमेटिकल और जियोग्राफी जियोमेट्रिकल प्रोग्रेशन। जियोमेट्रिकल कहते हैं जब चीज़ें डबल होती हैं, दो से चार, चार से छः, चार से आठ, ठीक, दो से चार, चार से आठ, ठीक। और फूड प्रोडक्शन जो है वो अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है। That population was growing at a geometrical progression while food production was growing at arithmetical progression. ठीक, वो जनसंख्या ज्यामितीय प्रगति से बढ़ रही थी जबकि खाद्य उत्पाद अंकगणितीय प्रगति से बढ़ रही थी। तो जनसंख्या जो है वो ज्यामितीय प्रगति से बढ़ रहा है, लेकिन खाद्य उत्पादन जो है वो अंकगणितीय प्रगति से बढ़ रहा है। अंकगणित में जो अंकगणितीय अंकगणितीय प्रगति क्या होती है, one two three four five six, ठीक। तो खाद का उत्पादन ऐसे हो रहा है, पहले वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव फाइव फिर सिक्स फिर सेवन, इस तरह से हो रहा है। लेकिन जनसंख्या जो है वो ज्यामितीय ज्यामितीय प्रगति से बढ़ रही है, यानी कि दो से चार, चार से छः, छः से आठ, दो से चार, चार से छः, जो दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, इस तरह से बढ़ रही है, ठीक। पढ़ाने के अलावा पढ़ा जाता है, ठीक, पढ़ाने के अलावा पढ़ रहे हैं हम लोग। पढ़ाने के लिए भी दो चार घंटे लगते हैं पढ़ाने की तैयारी करने के लिए, उसके अलावा खुद भी पढ़ना होता है, पी एच डी के लिए भी पढ़ना होता है, ठीक। That population was growing at a geometrical progression while food production was growing at arithmetical progression. वो जनसंख्या ज्यामितीय प्रगति से बढ़ रही थी जबकि खाद्य उत्पादन जो है वो अंकगणितीय प्रगति से बढ़ रही है। तो ये अंक गणितीय और ज्यामितीय, ये आपको समझ में आ गया ना क्या होता है। That there is tendency for all living thing to grow beyond the food available to them. और एक ऐसी टेंडेंसी है, मतलब ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि जो पॉपुलेशन है वो इतना बढ़ जाए कि उतना खाने के लिए अवेलेबिलिटी ही ना हो, ठीक, फूड की अवेलेबिलिटी उतना ना हो जितनी पॉपुलेशन बढ़ जाए। तो एक टेंडेंसी ऐसी भी हो सकती है, एक टाइम पे ऐसा भी हो सकता है कि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि सबके खाने के लिए जो है वो पूरा ही ना हो पाए, ठीक, क्योंकि आ, जो प्रोडक्शन है, फूड प्रोडक्शन है, वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है और जो पॉपुलेशन है वो ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रही है, ठीक। इसीलिए एक ऐसी मतलब कंडीशन आ सकती है जहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा हो और सारी पॉपुलेशन के खाने के लिए फूड अवेलेबल ना हो। ये कि सभी सजीवों के लिए उपलब्ध भोजन से आगे बढ़ने की प्रवृत्ति होती है, मतलब जो जनसंख्या है वो इतना बढ़ जाएगी कि सारे सारी जनसंख्या के लिए भोजन का उपलब्ध होना बहुत मुश्किल हो जाए, ठीक, असंभव हो जाएगा, ठीक, उतना भोजन उपलब्ध ही नहीं होगा जितनी जनसंख्या बढ़ जाएगी। Unless population increase is matched with means of subsistence, negative and positive checks will come into force. तो कहते हैं कि जब तक पॉपुलेशन का जो इंक्रीज है वो कम नहीं किया जाएगा, जब तक पॉपुलेशन का जो इंक्रीज है वो फूड के साथ जोड़ा नहीं जाएगा, यानी कि जिस, जिस तरीके से फूड पर का प्रोडक्शन हो रहा है उसी तरीके से पॉपुलेशन का प्रोडक्शन जब तक नहीं होगा, ठीक, तब तक negative checks and positive checks आते रहेंगे, ठीक। जो मैंने बताया कि अभी उन्होंने फेमाइन, वार और डिजीजेस को क्या कहा था, निगेटिव एंड पॉजिटिव चेक्स हैं, ठीक। तो ये आते रहेंगे जब तक हम लोग पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं करेंगे तब तक, ठीक, क्योंकि नेचर खुद कंट्रोल करने लगता है फिर उनको। Unless population increase is matched with means of subsistence, subsistence, negative and positive checks will come into force. तो नेगेटिव एंड पॉजिटिव चेक्स आते रहेंगे जब तक जनसंख्या वृद्धि का मिलान निर्वाह के साधनों से नहीं किया जाता, ठीक। निर्वाह के साधन यानी कि फूड प्रोडक्शन, मतलब खाद्य उत्पादन है, ठीक, खाद्य उत्पादन के जरिए ही हम लोग अपना निर्वाह करते हैं, ठीक। तो जब तक जनसंख्या का जो वृद्धि है वो खाद्य उत्पादन के साथ मैच नहीं किया जाएगा, उसका मिलान नहीं किया जाएगा, यानी कि जितना खाद्य उत्पादन हो रहा है उतना ही जनसंख्या का भी उत्पादन हो, ऐसा जब तक नहीं करेंगे हम लोग तब तक नकारात्मक और सकारात्मक नियंत्रण लागू रहेंगे, ठीक। तब तक जो है प्रकृति खुद नकारात्मक और सकारात्मक नियंत्रण के जरिए इनको जरिए इनको कम करती रहेगी, ठीक। तो ये जो युद्ध वगैरह आते हैं, जो बीमारियां फैलती हैं, ठीक, जो मतलब सूखे अकाल वगैरह पड़ते हैं, ये सब इसी वजह से होती हैं कि जनसंख्या को कम किया जाए। ये माल्थुसियन थ्योरी का मानना है, ठीक। चौथा क्या है, that population is essentially limited by the means of subsistence. वो जनसंख्या अनिवार्य रूप से निर्वाह के साधनों द्वारा सीमित, ठीक, क्योंकि जो है जनसंख्या जो है हमेशा निर्वाह के साधनों द्वारा ही सीमित रहेगी। तो ये नकारात्मक और मतलब जो नेगेटिव और पॉजिटिव चेक्स आते रहेंगे वो क्यों आते रहेंगे, ताकि मतलब कि जनसंख्या हमेशा बराबर रहे, जितना फूड फूड प्रोडक्शन है उतना उतने के, ठीक, जनसंख्या जो है वो हमेशा बराबर रहे जितना खाद्य उत्पादन हो रहा है उतना, ताकि ऐसा ना हो, ऐसी कंडीशन ना हो पाए कि मतलब एक टाइम ऐसा आ जाए कि मतलब सारे लोगों के खाने के लिए चीज़ें अवेलेबल ही ना हो, ठीक।
तो यहाँ तक हम लोग माल्थुसियन थ्योरी कर चुके हैं। होप समझ में आया होगा आपको माल्थुसियन थ्योरी क्या है। ठीक, आपको माल्थुसियन थ्योरी में दो चीज़ें याद रखनी है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, वो मैं बता दे रहा हूँ। ठीक, एक तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, कहाँ गया, सबसे पहला जो फीचर है इससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि पॉपुलेशन जो है वो जियोमेट्रिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रही है और फूड प्रोडक्शन जो है वो अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रही है। इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक, कि माल्थूस ने क्या कहा था कि पॉपुलेशन जो है वो ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रही है, लेकिन फूड प्रोडक्शन कैसे बढ़ रहा है, ठीक, वो अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन से बढ़ रहा है। तो इस तरह इससे क्वेश्चन पूछा पूछा जाता है। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए, क्वेश्चन कुछ भी बने लेकिन इससे पूछा जाता है। ठीक, वो जनसंख्या ज्यामितीय प्रगति से बढ़ रही है जबकि खाद्य उत्पादन जो है वो अंकगणितीय प्रगति से बढ़ रहा है। इससे क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, तो ये पहला पॉइंट आपको जरूर याद रखना है। ठीक, दूसरा क्या क्वेश्चन पूछा जाता है इससे, दूसरा ये आपका पॉजिटिव चेक्स और निगेटिव चेक्स के जरिए क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक, पॉजिटिव चेक और निगेटिव चेक से क्वेश्चन पूछा जाता है, नकारात्मक और सकारात्मक नियंत्रण से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक, तो ये दो पॉइंट से माल्थुसियन थ्योरी से क्वेश्चन पूछा जाता है और लगभग जो है हर अल्टरनेटिव ईयर में क्वेश्चन माल्थुस माल्थुसियन थ्योरी से पूछा जाता है। यानी अगर एक साल नहीं पूछा गया तो दूसरी साल जरूर पूछा जाता है माल्थुसियन थ्योरी से क्वेश्चन। ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट है और मैंने बता भी दिया कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये आप याद रख सकते हैं। पॉजिटिव चेक्स और निगेटिव चेक्स यानी कि नकारात्मक और सकारात्मक नियंत्रण से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन और अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज्यामितीय प्रगति और अंकगणितीय प्रगति से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, तो यहाँ तक हम लोग माल्थुसियन थ्योरी कर चुके हैं। हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं कैपेबिलिटी अप्रोच बाय अमर्त्य सेन। ठीक, अब ये अमर्त्य सेन की क्या थ्योरी थी, कैपेबिलिटी अप्रोच। अमर्त्य सेन द्वारा क्षमता दृष्टिकोण क्या है? The capability approach focuses directly on the quality of life that individual are actually able to achieve. तो ये डायरेक्टली किस पे फोकस करता है?
क्वालिटी ऑफ लाइफ पे ज़्यादातर फोकस करता है कि एक इंडिविजुअल जो है कितना क्वालिटी ऑफ लाइफ को अचीव कर पा रहा है, अपनी कितनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को जी पा रहा है, ठीक, इस पे फोकस करता है कैपेबिलिटी अप्रोच। मतलब इंडिविजुअल कितना कैपेबल है कि अपनी लाइफ को क्वालिटी ऑफ लाइफ में बदल सके, ठीक। The capability approach focus directly on the quality of life that individual are actually able to achieve, ठीक। अमर्त्य सेन द्वारा क्षमता दृष्टिकोण क्षमता दृष्टिकोण सीधे जीवन की गुणवत्ता पर ध्यान केंद्रित करता है, ठीक। तो क्षमता दृष्टिकोण जो है वो सीधे जीवन की गुणवत्ता पर ही ध्यान केंद्रित करता है, जिसे व्यक्ति वास्तव में प्राप्त करने में सक्षम है, ठीक, जिसे व्यक्ति जो है वास्तव में प्राप्त करने में सक्षम होता है। तो उस चीज़ को, यानी कि जो गुणवत्ता वाले जीवन है, ठीक, जीवन की गुणवत्ता को प्राप्त करने में जो व्यक्ति सक्षम होता है, उसी चीज़ को ये जो है क्षमता दृष्टिकोण स्टडी करता है, उसका ही अध्ययन करता है, ठीक। अब आगे क्या करता है देखते हैं हम लोग। This quality of life is analyzed in terms of core concept of functioning and capability. अब ये कैपेबिलिटी का जो अप्रोच है, ये जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, इसको दो टर्म्स में समझा जाता है, दो कोर कॉन्सेप्ट में ही समझा जाता है। एक तो है फंक्शनिंग और दूसरा है कैपेबिलिटी। ठीक, एक फंक्शनिंग है, दूसरा कैपेबिलिटी है। फंक्शनिंग और कैपेबिलिटी क्या है ये आगे वन बाय वन हम लोग समझेंगे, ठीक। बस अभी आपको ये याद रखना है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ में दो कोर कॉन्सेप्ट आते हैं, कौन से, एक फंक्शनिंग और दूसरा कैपेबिलिटी, ठीक। जीवन की इस गुणवत्ता का विश्लेषण कार्यप्रणाली और क्षमता की मूल अवधारणा के संदर्भ के संदर्भ में किया जाता है, ठीक। तो जीवन की गुणवत्ता किसके संदर्भ में की जाती है, एक तो कार्यप्रणाली के, के संदर्भ में किया जाता है और दूसरा क्षमता की के संदर्भ में किया जाता है, ठीक। तो ये दो टर्म, दो अवधारणाएं आपको याद होनी चाहिए कि जीवन की गुणवत्ता से रिलेटेड अमर्त्य सेन ने क्या कहा था, एक कार्यप्रणाली और दूसरा क्षमता, ठीक। अब ये कार्यप्रणाली और क्षमता क्या होता है, फंक्शनिंग और कैपेबिलिटी क्या होती है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं फंक्शनिंग क्या होती है। Functioning are state of being and doing such as being well nourished, having shelter, ठीक। तो फंक्शनिंग में क्या है, बीइंग और डूइंग, ठीक। वेल नरिश्ड मतलब अच्छी तरीके से आप रहते हो, ठीक, आपको फूड अच्छी तरीके से मिल रहा हो, मतलब फूड की सप्लाई आपके पास अच्छी हो रही है, आपको खाने पीने के लिए चीज़ें हो, हैविंग शेल्टर और आपके पास रहने की जगह है, ठीक, ये आपके फंक्शनिंग में आ जाता है, ठीक। एक तो आपको अच्छा खाना मिल रहा है, मतलब अच्छा खाना नहीं कहेंगे इसमें, फंक्शनिंग में अच्छा खाना नहीं कहेंगे, ठीक। बीइंग बीइंग वेल नरिश्ड मतलब कि आपको जो भी फूड की जितनी ज़रूरत है ठीक, जितने फूड की ज़रूरत है उतना आपको मिल रहा है और आपके पास शेल्टर है, आपके पास रहने की जगह है, ये फंक्शनिंग में आ जाता है। क्रियाएं यानी कि कार्यप्रणाली में क्या चीज़ें आ जाती हैं, होने और करने करने की अवस्थाएं। तो ये क्या है, होने और करने की अवस्थाएं हैं। जैसे कि सुपोषित होना, जितना आपको पोषण की ज़रूरत है उतना आपको पोषण मिल रहा मिल रहा है, जितना आपको खाने की ज़रूरत है उतना आपको खाना मिल रहा है, ये भी किस किस में आ जाता है, कार्यप्रणाली में आ जाता है। और आपके पास आश्रय है यानी कि घर है रहने के लिए, ठीक, कैसा भी घर हो लेकिन घर है रहने के लिए, ठीक, रहने के लिए आपके पास घर हो और जितना आपके खाने की ज़रूरत है उतना आपको खाना मिल जा रहा हो, तो ये आपके कार्यप्रणाली में आ जाता है, ठीक, तो ये फंक्शनिंग में आ जाता है। अब दूसरा कैपेबिलिटी में क्या आता है, अच्छा आगे अभी फंक्शनिंग में और भी है। They should be distinguished from the commodities employed to achieve them, as bicycling bicycling is distinguishable from processing uh, possessing a bike. ठीक, तो ये जो है आ, आपके पास क्या चीज़ें हैं उस हिसाब से आपको अलग किया जा सकता है। इसमें क्या है, आपके पास क्या चीज़ें हैं उस हिसाब से आपको अलग किया जा सकता है। फंक्शनिंग में ये है कि आपके पास साइकिल है या बाइक, तो जिनके पास साइकिल है उनको अलग किया जा सकता है, जिनके पास बाइक है उनको अलग किया जा सकता है। मतलब दोनों को अलग किया जा सकता है कि हाँ ये इनके पास साइकिल है और इनके पास बाइक, ठीक, इस लेवल पे अलग किया जा सकता है। तो जिनके पास बाइक है उसकी लाइफ अच्छी होगी, जिसके पास साइकिल है आ, उसकी लाइफ भी अच्छी होगी, लेकिन उस बाइक वाले के मुकाबले में उसकी उतनी अच्छी नहीं हो सकती है ना। तो फंक्शनिंग में यही चीज़ आती है। कम्युनिटीज़ जो उनके पास ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, जैसे ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो वो अचीव करता है, जैसे एक बाइक, एक बाईसाइकिल होना किसी के पास वो अलग करता है जिसके पास बाइक बाइक है उससे। एक, एक आदमी के पास बाइक है उसकी लाइफ अच्छी होगी, एक आदमी के पास साइकिल है बाइक के मुकाबले में उसकी लाइफ उतनी अच्छी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती हैं, फंक्शनिंग में। उन्हें प्राप्त करने के लिए नियोजित वस्तुएं, अब ये जो है जो आप प्राप्त करते हैं, मतलब खाना वगैरह या शेल्टर वगैरह प्राप्त करने के लिए, रहने की जगह प्राप्त करने के लिए या मतलब खाना प्राप्त करने के लिए आपके पास क्या चीज़ें हैं, जैसे कि साइकिल चलाने को बाइक रखने से अलग किया जा सकता है, ठीक, साइकिल चलाने को बाइक रखने से अलग किया जाता है। As cycling is distinguishable from possessing a bike, ठीक, साइकिल चलाना और बाइक रखना दोनों अलग चीज़ें होती हैं, ठीक, साइकिल चलाना और बाइक रखना दोनों अलग चीज़ें होती हैं, दोनों अलग तरीके से देखा जा सकता है। कैपेबिलिटी रिफर्स टू, अब कैपेबिलिटी में क्या चीज़ें आ जाती है, capability refers to the set of valuable functioning that a person have effective access.
तो एक आदमी यहाँ पे फंक्शनिंग में क्या है, एक आदमी के पास बाइक है लेकिन वो साइकिल चला रहा है, ठीक, बाइक है लेकिन वो साइकिल चला रहा है। जैसे बहुत सारे लोगों बहुत सारे लोगों के पास जो है क्या होता है, आ, कार होती है लेकिन वो बाइक वगैरह से आते जाते हैं, ठीक, कार रखते रहते हैं किसी एक दिन के लिए या दो दिन के लिए, जो भी, ठीक, कहीं दूर जा रहे होंगे तो कार वगैरह ले जाएंगे, नहीं तो बाइक से ही काम चलाते हैं, ठीक। तो एक साइकिल चलाना और बाइक रखना दोनों अलग चीज़ है, ये फंक्शनिंग में आ जाता है, ठीक, ये कार्य प्रणाली में आ जाता है। लेकिन कैपेबिलिटी क्या है, कितनी चीज़ें उसके पास हैं जो वो अपनी मतलब एक्सेस कर रहा है, ठीक, उसको यूज कर रहा है, ठीक। एक आदमी बाइक रख रहा है लेकिन उसको यूज नहीं कर रहा है, तो वो उसकी कैपेबिलिटी में नहीं है, ठीक। Capability refers to a set of valuable functioning that a person has effective access to, जिसको वो अच्छी तरीके से यूज कर रहा है, उसका एक्सेस उसके पास है। क्षमता से तात्पर्य उन मूल्यवान कार्यों के समूह से है जिन तक किसी व्यक्ति की प्रभावी पहुंच है। ये फंक्शनिंग है, फंक्शनिंग की एबिलिटी है कि कितनी फंक्शनिंग आपके पास है जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक। जैसे बाइक है तो बाइक का इस्तेमाल आप कर रहे हैं, कार है तो कार का इस्तेमाल आप कर रहे हैं, कार है लेकिन आप साइकिल चला रहे हैं, बाइक है लेकिन आप साइकिल चला रहे हैं, ये फंक्शनिंग में आता है, ठीक। कैपेबिलिटी क्या है कि जितनी चीज़ें आपके पास है उसका इस्तेमाल कर, या जितनी चीज़ें आप इस्तेमाल कर पा रहे हैं वो सारी चीज़ें आपकी कैपेबिलिटी में आ जाती है। तो एक आदमी के पास कार है लेकिन पेट्रोल भराने का पैसा ही नहीं है, तो वो कार कैसे चलाएगा, ठीक। कार किसी वजह से उसको मिल गई लेकिन उसमें पेट्रोल डालने का पैसा ही नहीं है, तो कैसे कर पाएगा। Resources such as bicycle are considered as an input, but their value depend upon individual ability to convert them into valuable functioning such as bicycle. तो बाईसाइकिल रखना ये रिसोर्सेज में आ जाता है, ठीक। रिसोर्सेज जैसा कि आप बाईसाइकिल रख रहे हैं ये एक इनपुट है आप, ठीक, आपके पास बाईसाइकिल है, ठीक है, है ठीक, बट there लेकिन उसकी वैल्यू तब तक है जब आपकी एबिलिटी हो उसको चलाने की। आपके पास बाईसाइकिल है लेकिन आप उसको चला ही नहीं पा रहे, किसी भी वजह से नहीं चला पा रहे हैं, ठीक। तो ये क्या है, आपके पास बाईसाइकिल है लेकिन उसकी वैल्यू तब है जब आप उसको यूज कर पा रहे हैं, उसको एक वैल्यूएबल फंक्शनिंग में चेंज कर पा रहे हैं, जैसे कि बाईसाइकिल, मतलब आप उसको चला पा रहे हैं, ठीक। कार है आपके पास, ये तो आपका इनपुट है, लेकिन उसकी वैल्यू तब तक है जब आप उस कार को चला पा रहे हैं, ठीक। बाइक है आपके पास लेकिन उसकी वैल्यू तब तक है जब आप उसका यूज कर पा रहे हैं। तो ऐसी सारी चीज़ें जो भी रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल हैं उसकी वैल्यू तब है जब आप उस उस रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर पा रहे हैं, ठीक। संसाधन जैसे साइकिल को एक इनपुट के रूप में माना जाता है, ठीक। तो ऐसे संसाधन संसाधन जैसा कि साइकिल, उसको एक इनपुट के रूप में माना जाता है, ठीक, लेकिन उसका मूल्य व्यक्तियों की उन्हें मूल्यवान कार्य प्रणाली जैसे साइकिलिंग साइकिल चलाना में बदलने की क्षमता पर निर्भर करता है।
लेकिन क्या आपके पास ऐसी क्षमता है कि आप उस साइकिल को चला सकते हैं? साइकिल है या आपके पास संसाधन है, कार है आपके पास संसाधन है, बाइक है आपके पास संसाधन है, ठीक, या मतलब बहुत सारी जो भी इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो आपके पास है, वो आपके पास संसाधन है, लेकिन क्या आपके पास क्षमता है उसको इस्तेमाल करने की? ठीक, अगर क्षमता होगा तभी ये जो है आ, आपके मतलब आपके मतलब फायदे की चीज़ है, नहीं तो नहीं। उसका मोल तब तक है जब आप उसका इस्तेमाल कर पा रहे हो। आपके पास क्षमता हो, आपके संसाधन का मोल तब तक है जब तक आपके पास क्षमता हो कि आप उस संसाधन का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक, तो ये दो चीज़ें आ जाती हैं, फंक्शनिंग और capability, which depend for example on their personal physiology। ठीक, अब ये जो है एबिलिटी किस पे डिपेंड होती है? आपके पास साइकिल है लेकिन साइकिल चलाने की एबिलिटी, आपके पास रिसोर्सेज हैं लेकिन रिसोर्सेज को वैल्यूएबल रिसोर्सेज बनाने की एबिलिटी, वैल्यूएबल रिसोर्सेज कैसे बनाएंगे, उसका इस्तेमाल करना। ठीक, तो उसको इस्तेमाल करने की वैल्यूएबिलिटी मतलब उसकी उसको इस्तेमाल करने की जो एबिलिटी है वो किस पे डिपेंड करती है? आपकी पर्सनल फिजियोलॉजी। आदमी के पास साइकिल है, जैसे कि उसकी हेल्थ, ठीक, साइकिल है पैर ही नहीं, तो वो कैसे साइकिल चलाएगा, पैडलिंग कर ही नहीं पाएगा वो। ठीक, साइकिल है पैर नहीं, तो एबिलिटी नहीं है उसके पास उस चीज़ को चलाने की। तो ये डिपेंड करता है आपकी पर्सनल फिजियोलॉजी। आपके पास इतनी ताकत ही नहीं कि आप पैडल मार सकें, ठीक, पैडलिंग कर सकें, ठीक, तो ये भी आपकी फिजियोलॉजी में आ जाता है। आपकी हेल्थ जो है वो पर्सनल फिजियोलॉजी में आ जाती है। आपके आपकी हेल्थ उस इस तरह की है कि आप उस चीज़ को चला पाएंगे या नहीं, ठीक, तभी वो एबिलिटी में आता है। सोशल नॉर्म्स, सोशल नॉर्म्स बहुत सारे नॉर्म्स होते हैं, बहुत सारे मानदंड होते हैं, उससे रिलेटेड किस चीज़ को आप इस्तेमाल करेंगे किस चीज़ को नहीं। जैसे आपने सुना होगा, मतलब जो भी गांव वगैरह से ताल्लुक़ रखते होंगे उनको पता होगा, अगर अभी मतलब बहुत कम हो गया है, आज से पाँच साल दस साल पहले, ठीक, अगर कोई लड़की साइकिल चला रही है या स्कूटी चला रही है या बाइक चला रही है तो वो नॉर्म्स के खिलाफ माना जाता है। सोशल नॉर्म्स ऐसे है ही नहीं कि वो साइकिल, बाइक या जो है स्कूटी चलाए। अभी थोड़ा नॉर्मलाइज हो रहा है धीरे धीरे, ठीक। तो ये या तो आपकी पर्सनल फिजियोलॉजी, आपकी हेल्थ ही नहीं है कि आप उस चीज़ का इस्तेमाल कर पाए, दूसरा आपकी हेल्थ है लेकिन सोशल नॉर्म्स जो है आपको रोक रहे हैं। जैसे अभी अगर कोई लड़की ट्रक चला रही है, उसके पास ट्रक है, ट्रक चला रही है, लेकिन सोशल नॉर्म्स जो है उसको अलाउ नहीं कर रहे। एंड फिजिकल इन्वायरमेंट, और ऐसा फिजिकल इन्वायरमेंट है कि आप जो है उसमें अपनी जो भी रिसोर्सेज है उसका इस्तेमाल कर पा रहे हैं या नहीं, ठीक। सच एज रोड क्वालिटी, अगर साइकिल के मामला देखा जाए तो रोज रोड क्वालिटी सही है या नहीं। रोड इतना ख़राब है कि आप वहाँ पे साइकिल चलाएंगे तो साइकिल ही टूट जाएगी, ठीक, थोड़ी दूर जाएंगे ही तब तभी साइकिल टूट जाएगी और आप गिर जाएंगे, ठीक। तो रोड क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए। ये आपके फिजिकल इन्वायरमेंट में आता है। जिस रिसोर्सेज का आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए जो भी फिजिकल इन्वायरमेंट की रिक्वायरमेंट है वो आपको मिल रहा है कि नहीं, आपका नॉर्म्स आपको अलाउ कर रहा है कि नहीं उसका इस्तेमाल करने के लिए, आपकी हेल्थ इतनी अच्छी है कि नहीं कि आप उस चीज़ को इस्तेमाल कर पाएँ, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपकी एबिलिटी में आ जाती है, क्षमता में आ जाता है, जो निर्भरता करता है उदाहरण के लिए उनके निर्भर करता है उदाहरण करने के लिए उदाहरण के लिए उनके व्यक्तिगत शरीर, ठीक, उनके व्यक्तिगत शरीर विज्ञान जैसे स्वास्थ्य, उनकी स्वास्थ्य इतनी अच्छी है कि नहीं कि वो चला सकते हैं। जैसे अगर किसी आदमी के पास साइकिल है, पैर नहीं है, हाथ नहीं है, तो वो कैसे साइकिल चला पाएगा? आँख नहीं है, दिख ही नहीं रहा है उसको, कैसे साइकिल चला पाएगा, ठीक। तो आपका शरीर, आपको आपकी स्वास्थ्य ऐसी है कि आप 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 मतलब अगर आपका शरीर ऐसा है तो आपके पास क्षमता है उस चीज़ को इस्तेमाल करने के लिए। तो क्षमता में क्या है, आपका शरीर भी आ जाता है। आपकी स्वास्थ्य इतनी अच्छी है कि नहीं कि आप उस चीज़ का इस्तेमाल कर पाएंगे, उस संसाधन का जो है आप इस्तेमाल कर पाएंगे। सामाजिक मानदंड आपको उस चीज़ को इस्तेमाल करने की इजाज़त देते हैं या नहीं, ठीक, आपको उसकी अनुमति देते हैं कि नहीं। जैसे मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल बताए हैं अभी, मोबाइल भी अभी आप रिसेंटली अगर मोबाइल का एग्जाम्पल देखें, ठीक, साइकिल के अलावा अगर हम लोग मोबाइल के एग्जाम्पल से समझें तो आपके पास आँख नहीं है तो आप मोबाइल कैसे चला पाएंगे, ठीक। तो ये आपका स्वास्थ्य आपको अलाउ नहीं कर रहा है। लड़कियां मोबाइल यूज़ नहीं कर सकती, बहुत सारी सोसाइटी में अभी भी माना जाता है कि बहुत सारे एरियाज में, बहुत सारी कम्युनिटीज़ में अभी माना जाता है, ठीक, कि लड़कियां मोबाइल लड़कियों को मोबाइल नहीं यूज़ करना चाहिए, ठीक। तो ये क्या है, आपका मानदंड आपको अलाउ नहीं कर रहा। आपकी आंख भी सही है, आप मोबाइल चलाने के काबिल हैं, लेकिन आपका मानदंड भी आपको अलाउ नहीं कर रहा। भौतिक वातावरण, यानी कि वहाँ का भौतिक वातावरण ऐसा है कि नहीं कि जो आप जिस चीज़ का आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस चीज़ का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक। जैसे कि सड़क, अब साइकिल के मामले में तो सड़क हो गई, मोबाइल के मामले में नेटवर्क, आप जिस एरिया में रह रहे हैं वहाँ पे नेटवर्क आ रहा है कि नहीं, नेटवर्क आएगा तभी आप उस मोबाइल का इस्तेमाल कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, ठीक। नेटवर्क आएगा अगर तभी आप उसका इस्तेमाल कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे, ठीक। तो ये आपके भौतिक वातावरण में आ जाता है, ठीक।
ये आप ये सारी चीज़ें क्षमता क्षमता जो है इन सब चीज़ों पे निर्भर करती है, आपकी स्वास्थ्य पे, सामाजिक मानदंड पे, भौतिक वातावरण। ठीक, तो यहाँ तक हो गया कैपेबिलिटी थ्योरी। आपको जो क्वेश्चन पूछा जाता है मैं बता दूं इसमें कैपेबिलिटी थ्योरी में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादातर। देखिए ये दो जो कंपोनेंट है, फंक्शनिंग और कैपेबिलिटी, कार्य प्रणाली और क्षमता, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, उसके बाद आपसे ये भी पूछ सकता है साइकिल और साइकिलिंग से रिलेटेड, मतलब आपके पास जो रिसोर्सेज हैं उसका इस्तेमाल कर पा रहे हैं नहीं, या आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कैपेबिलिटी में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं। तो कैपेबिलिटी में आपका पर्सनल फिजियोलॉजी यानी कि हेल्थ, सोशल नॉर्म्स और फिजिकल इन्वायरमेंट आ जाता है। ठीक, व्यक्तिगत शरीर विज्ञान यानी कि जैसा आपकी स्वास्थ्य, सामाजिक मानदंड और भौतिक वातावरण, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं आपके इसमें क्षमता में। ठीक, तो इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और या तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कैपेबिलिटी थ्योरी किसने दी, तो ये अमर्त्य सेन ने दी। Theory of social capillarity, theory of social capillarity ये पॉपुलेशन की थ्योरी है, सामाजिक क्षमता का सिद्धांत। की क्षमता नहीं है, कैपिलरिटी है ये, ठीक है। यहाँ पे नाम लिखा हुआ है केसी कात के सिद्धांत, केसी कात का सिद्धांत होगा ये, ठीक। Theory of K C Cart in eighteen ninety, ठीक, अठारह सौ नब्बे में Arsene Dumont, a French scholar, propounded the theory of social capability. Social capillarity theory जो है French scholar Arsene Domain Arsene Domo ने अठारह सौ नब्बे में दिया। ठीक, अर्सेन डोमो ने, ये आप लुइस डोमो से कंफ्यूज मत होइएगा, कभी कभी जो है ऑप्शन में आपको लुइस डोमो और अर्सेन डोमो दोनों दिया होता है, आप दोनों देखकर बगैर किसी ऑप्शन पे ध्यान दिए आप टिक कर देते हैं, ठीक, तो ये गलती मत करिएगा, लुई डोमो नहीं है ये अर्सेन डोमो, ठीक। तो अर्सेन डोमो ने अठारह सौ नब्बे में, ये क्या थे, एक फ्रेंच स्कॉलर थे, इन्होंने ही जो है सोशल कैपिलरिटी थ्योरी को प्रोपाउंड किया, ठीक, उसको दिया। सामाजिक क्षमता का सिद्धांत अठारह सौ नब्बे में एक फ्रांसीसी विद्वान आर्सेन डोमो ने सामाजिक केसित्व का केशिकात्व के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। सामाजिक केशिकात्व के सिद्धांत को आर्सेन डोमो ने अठारह सौ नब्बे में दिया था और ये अर्सिन डोमो फ्रांसीसी विद्वान थे, ठीक, फ्रांसीसी विद्वान थे। अठारह सौ नब्बे में इन्होंने सामाजिक केशिकात्व का सिद्धांत दिया था, ये याद रखिएगा। अब ये सामाजिक केशिकात्व या सोशल कैपिलरिटी में इन्होंने क्या कहा था, ये पॉपुलेशन की थ्योरी है, ठीक है, ये याद रखिएगा। According to Dumont, in a civilized community the principle of social capillarity governs the fertility behaviour of population. ये कहते हैं जो प्रिंसिपल ऑफ सोशल कैपिलरिटी है उसके जरिए ही पॉपुलेशन में फर्टिलिटी बिहेवियर गवर्न करता है। जो भी सिविलाइज्ड कम्युनिटी होती है वहाँ पे जो सोशल कैपिलरिटी है वही गवर्न करता है फर्टिलिटी बिहेवियर को। फर्टिलिटी बिहेवियर क्या होता है कि मतलब एक आदमी है वो उसके उसका बिहेवियर कैसा है, मतलब वो कितने बच्चे आ, मतलब कितने बच्चे पैदा करना चाह रहा है, ये उसका फर्टिलिटी बिहेवियर है, ठीक। क्योंकि बिहेवियर चेंज होते रहते हैं, हर आदमी का बिहेवियर अलग अलग होता है, ठीक, हर आदमी का अलग अलग बिहेवियर होता है। तो अर्सिन डोमो कहते हैं कि एक सिविलाइज्ड कम्युनिटी में इनके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस कौन करता है, तो इनके बिहेवियर को सोशल कैपिलरिटी ही इन्फ्लुएंस करती है। अब ये कैसे करती है आगे हम लोग देखेंगे। डोमोन के अनुसार एक सभ्य समुदाय में सामाजिक केशिकात्व का सिद्धांत जनसंख्या के प्रजनन व्यवहार को नियंत्रित करता है। ये कहते हैं कि एक सभ्य जो समुदाय होता है उसमें जो सामाजिक केशिकात्व है वही केशिकात्व का जो सिद्धांत है वो जनसंख्या के प्रजनन व्यवहार को नियंत्रित करता है। अब जनसंख्या के प्रजनन व्यवहार क्या है कि वहाँ की जनसंख्या जो है प्रजनन से रिलेटेड उनके व्यवहार क्या है, प्रजनन से संबंधित उनके व्यवहार क्या है, मतलब वो कितने बच्चे चाह रहे हैं। जैसे आ, सारे लोगों का व्यवहार अलग होता है प्रजनन से रिलेटेड, कोई दो बच्चे चाहता है, कोई तीन चाहता है, कोई चार चाहता है, कोई एक चाहता है, कोई चाहता ही नहीं है, ठीक। तो सारे लोगों का बिहेवियर अलग अलग होता है। तो ये कहते हैं, अर्सिन डोमोन कहते हैं कि जो शब्द समुदाय होता है उसमें कौन सा सिद्धांत इस बिहेवियर, इस व्यवहार को नियंत्रित करता है, वो केशिकात्व का सिद्धांत जो है इस व्यवहार को नियंत्रित करता है। This principle is based on the recognition that every society is marked with a set of hierarchical social order in which individual in, in the upper hierarchy enjoy greater prestige than those belonging to the lower hierarchy. अब ये प्रिंसिपल किस पे बेस्ड है? This principle is based on the recognition that every society is marked with a set of hierarchical social order. तो कहते हैं हर सोसाइटी में एक हायरार्किकल सोशल ऑर्डर होता है, ठीक। हायरार्किकल सोशल ऑर्डर होता है मतलब वहाँ पे हायरार्किकल सिस्टम होता है। कुछ लोग अपर स्टेटस में, अपर हायरार्की में आते हैं, कुछ लोग लोअर हायरार्की में आते हैं।
इसी चीज़ को ये प्रिंसिपल जो है रिकॉग्नाइज करता है। ये कहते हैं कि कुछ इंडिविजुअल जो है वो अपर हायरार्की को एंजॉय करते हैं, ठीक, और उनके पास ग्रेटर प्रेस्टीज होता है, जबकि कुछ इंडिविजुअल जो है वो लोअर हायरार्की को एंजॉय करते हैं। ठीक, कुछ लोग कुछ लोग जो है वो लोअर हायरार्की में आते हैं, कुछ लोग अपर हायरार्की में आते हैं। जो अपर हायरार्की में आते हैं उनका प्रेस्टीज अच्छा होता है, ग्रेटर प्रेस्टीज होता है, ठीक, ग्रेटर प्रेस्टीज होता है, हाई स्टेटस होता है, ठीक। ये सिद्धांत उस इस मान्यता पर आधारित है कि प्रत्येक समाज को पदानुक्रमित सामाजिक व्यवस्था के एक सेट के साथ चिन्हित किया जाता है। ठीक, ये सिद्धांत की क्या मान्यता है कि हर समाज जो है वो पदानुक्रमित सामाजिक व्यवस्था का एक सेट होता है, मतलब वहाँ पे पदानुक्रम होता है कि कुछ लोग जो है वो आ, कुछ पद पे होते हैं और कुछ लोग जो है वो निम्न पद पर होते हैं, ठीक, जिसमें ऊपरी पदानुक्रम में व्यक्ति निम्न पदानुक्रम में से संबंधित लोगों की तुलना में अधिक प्रतिष्ठा आनंद करते हैं। ठीक, तो जो ऊपरी पदानुक्रम में लोग होते हैं वो जो निम्न पदानुक्रम में लोग होते हैं उनसे, उनके संबंध में अगर देखा जाए तो वो जो है ज़्यादा प्रतिष्ठा यानी कि अधिक प्रतिष्ठा का आनंद लेते हैं। ठीक, वो अधिक प्रतिष्ठा का आनंद लेते हैं, मतलब जो भी ऊपरी पदानुक्रम में होंगे उनकी प्रतिष्ठा जो है वो अधिक होती है, उनका उनकी स्थिति अच्छी होती है। ठीक, तो ये ये थ्योरी जो है इसी चीज़ पे फोकस करती है। According to Domow's ideas of social capillarity, in a modern society, the smaller the size of one family, the higher one social climbing opportunity. जितना छोटी साइज होगी फैमिली की, उतना ही हाई स्टेटस पाने की अपॉर्चुनिटी होगी। ये सोशल कैपिलरिटी थ्योरी कहती है। अकॉर्डिंग टू डोमो अगर देखा जाए तो सोशल कैपिलरिटी थ्योरी किसको क्या कहती है कि जितना छोटा जितना छोटा जो है जितनी छोटी फैमिली होगी उतना हाई स्टेटस होगा उस फैमिली, उतना अपॉर्चुनिटी है उसके पास हायर स्टेटा हायर हायरार्की में पहुंचने की, अपर हायरार्की में पहुंचने की। ठीक, तो सोशल कैपिलरिटी किसको कहते हैं? कैपिलरिटी कहते हैं आ, कि मतलब अकॉर्डिंग टू लुई डोमो कि जितनी छोटी फैमिली हो, फैमिली का साइज जितना छोटा होगा उतना अपॉर्चुनिटी है कि वो फैमिली साइज जो है वो हाई हायर जो अपर हायरार्की है वो उसको पा सकती है, उतना उसके पास अपॉर्चुनिटी। अगर किसी के, जाहिर सी बात है, अगर किसी के पास एक बच्चा है, ठीक, और इनकम ज़्यादा है, ठीक, तो फैमिली छोटी हुई, अब वो इनकम ज़्यादा है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी अपने घर में जो है फैसिलिटीज़ ले सकते हैं, ठीक, अपनी लग्जरियस लाइफ जी सकते हैं, ठीक, जो भी क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसको जी सकते हैं। जिनकी फैमिली बड़ी होती है वो अलग अलग लोगों में पैसा फिर बढ़ जाता है, ठीक, अगर चार लोग होंगे, पांच लाख लोग होंगे तो फैमिली साइज बढ़ेगा, तो फैमिली साइज बढ़ेगा तो अपॉर्चुनिटी जो है हाई स्टेटस की, मतलब अपर हायरार्की की जो अपॉर्चुनिटी है वो कम हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि खर्च बढ़ जाएगा, ठीक, खर्च बढ़ जाएगा, इनकम कम है। जनरली क्या होता है, फैमिली में सिर्फ एक फादर होता है, या मतलब अभी जो है जो समाज धीरे धीरे बदल रहा है उस हिसाब से आप ये कह सकते हैं कि मदर और फादर ये दोनों लोग ही कमाने वाले होते हैं, बच्चे तो कमाते नहीं, बाकी सब खर्च करने वाले हैं, ठीक। तो अगर एक एक खर्च करने वाला होगा, दो कमाने वाले होंगे, तब आप समझते हैं लग्जरी लाइफ लग्जरियस लाइफ होगी, या मतलब अगर दो कमाने वाले हों, दस खर्च करने वाले, ठीक, तो दस खर्च करने वाले होंगे तो लाइफ अच्छी नहीं होगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ आप अचीव नहीं कर सकते, ठीक। दो कमाने वाले हैं, एक खर्च करने वाला है, दो खर्च करने वाला है, तीन खर्च करने वाला है, यानी कि जितनी छोटी साइज होगी उतना ज़्यादा अपॉर्चुनिटी होगी उसको अपर हायरार्की में पहुंचने की, ठीक। क्योंकि जो हायरार्की बनती है वो क्लास के बेस पे बनती है, तो आपकी क्लास कब अच्छी होगी? जब आपके पास वेल्थ अच्छी होगी। और वेल्थ आप कैसे बचा पाएंगे? जब आपकी फैमिली साइज जो है वो तो छोटी होगी। तो यही सोशल कैपिलरिटी थ्योरी है टोटल, ठीक। According to Dumont Dumont idea of social capillarity in a modern society, the smaller the size of one's family, किसी की साइज जितनी, किसी की फैमिली की साइज जितनी छोटी होगी उसके हाई हायर हायरार्की में पहुंचने की, यानी कि अपर हायरार्की में पहुंचने की क्लाइंबिंग, सोशल क्लाइंबिंग अपॉर्चुनिटी जो है उसकी ज़्यादा होगी, ठीक, अपर हायरार्की में पहुंचने की अपॉर्चुनिटी जो है उसके पास ज़्यादा होगी। डुमोंट के सामाजिक केशिकात्व के विचार के अनुसार एक आधुनिक समाज में किसी के परिवार का आकार जितना छोटा होगा, तो एक आधुनिक समाज में किसी के परिवार का आकार जितना छोटा होगा उसके सामाजिक उत्थान के अवसर उतने ही अधिक होते हैं, ठीक, तो उसके सामाजिक उत्थान के अवसर उतने ही अधिक होते हैं। अगर एक बच्चा होगा खर्च करने वाला, बाकी दो कमाने वाले होंगे या एक कमाने वाला होगा, तो बाकी चीज़ें जो है अच्छे से मैनेज हो जाएंगी, ठीक, वो एक अच्छी लाइफ, अच्छा जीवन जी सकता है। इसीलिए सामाजिक उत्थान के अवसर उसके पास ज़्यादा होते हैं। तो दोनों इसी बात को मानते हैं कि जितनी छोटी साइज होगी फैमिली की, परिवार में जित परिवार का आकार जितना छोटा होगा उतना ही उसके पास जो है अवसर होगा सामाजिक उत्थान का, सामाजिक उत्थान का अवसर उतना ही ज़्यादा उसके पास होगा, ठीक।
ठीक है, डिजिटल इकोनॉमी आज हम लोग करते हैं, बाकी tourism और कंजप्शन वो कल करेंगे हम लोग। ठीक, डिजिटल इकोनॉमी कर लेते हैं। यहाँ तक हम लोग Population theory कर चुके हैं। ठीक है, Population theory से कोई क्वेश्चन अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, तब तक हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है डिजिटल इकोनॉमी, डिजिटल अर्थव्यवस्था। ठीक, digital economy is one collective term for all economic transaction that occurs on internet. ठीक, तो डिजिटल इकोनॉमी क्या है? पूरा कलेक्शन है किसका, जितने भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होते हैं इंटरनेट पे, उन सारे ट्रांजैक्शन को आप डिजिटल इकोनॉमी कह सकते हैं। ठीक, जितने इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होते हैं इंटरनेट पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, ये कह सकते हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जितने इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होते हैं उन सारे ट्रांजैक्शन को आप डिजिटल इकोनॉमी में रख सकते हैं। It is also known as the web economy. Digital economy को वेब इकोनॉमी के नाम से भी जाना जाता है या इंटरनेट इकोनॉमी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, तो समझ में आ गया डिजिटल इकोनॉमी क्या होता है। डिजिटल इकोनॉमी जितना भी इंटरनेट पे ट्रांजेक्शन हो रहा है, इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन, ठीक, उन सारी चीज़ों का कलेक्शन है। ठीक, इसका दूसरा नाम है वेब इकोनॉमी या इंटरनेट इकोनॉमी। डिजिटल अर्थव्यवस्था, इंटरनेट पर होने वाली सभी आर्थिक लेन देन के लिए डिजिटल अर्थव्यवस्था एक सामूहिक शब्द है। ठीक, तो जितने भी इंटरनेट पे आर्थिक लेन देन होते हैं, ठीक, आर्थिक लेन देन जितने भी इंटरनेट पे होते हैं वो सारी चीज़ें अगर एक साथ मिला दी जाए तो उसको आप डिजिटल अर्थव्यवस्था कह सकते हैं। एक सामूहिक शब्द है उन सारे लेन देन को बताने का। ठीक, इसे वेब अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है या इंटरनेट अर्थव्यवस्था के रूप में भी जाना जाता है। तो इसके तीन नाम है, एक है डिजिटल अर्थव्यवस्था, एक है वेब अर्थव्यवस्था, एक है इंटरनेट अर्थव्यवस्था। ठीक, तो ये तीनों नाम से ये जाना जाता है। There are three main components of this economy, namely, तो इसके जो है तीन कंपोनेंट होते हैं, डिजिटल इकोनॉमी के तीन कंपोनेंट होते हैं। ठीक, डिजिटल अर्थव्यवस्था के तीन मुख्य घटक होते हैं, कौन कौन से? सबसे पहले आता है ई बिजनेस। ठीक, ई बिजनेस क्या है?
ठीक, ई बिजनेस में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं? ई बिजनेस कहते हैं जब आप इंटरनेट पे कोई बिजनेस करते हैं, कोई भी बिजनेस हो सकता है जो इंटरनेट पे हो, उसको ई बिजनेस कहा जाएगा। ठीक ठीक, जो भी इंटरनेट पे बिजनेस हो रहे हैं उसको ई बिजनेस कहा जाएगा। ठीक, बहुत सारे बिजनेस आप एग्जांपल जानते ही हैं, बहुत सारे बिजनेस जो इंटरनेट पे हो रहे हैं। ई बिजनेस इंफ्रास्ट्रक्चर, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं ई बिजनेस के लिए, जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, बहुत सारे ऐप्स होते हैं जहाँ पे आप ई बिजनेस कर सकते हैं। ठीक, जैसे अगर आप जो है क्लॉथ का बिजनेस कर रहे हैं, कपड़े का बिजनेस कर रहे हैं और आप इंटरनेट पे कर रहे हैं, तो वो ई बिजनेस पे आ गया। लेकिन आप ई बिजनेस इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, आप फ्लिप फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट क्या है, ई बिजनेस का इंफ्रास्ट्रक्चर कह सकते हैं। बिजनेस आप कहाँ पे करेंगे वहीं पे जाके करेंगे। ठीक, ई बिजनेस इंफ्रास्ट्रक्चर उस चीज़ में आ जाता है। तो ये हाँ दूसरा घटक है, दूसरा मतलब कंपोनेंट है डिजिटल इकोनॉमी का। नेक्स्ट आता है ई कॉमर्स। ई कॉमर्स की बहुत सारी वेबसाइट्स आप नाम सुने होंगे, अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा है, बहुत सारी वेबसाइट है जो ई कॉमर्स का काम करती है। ठीक, तो ये तीनों जो है डिजिटल इकोनॉमी के कंपोनेंट है, e business, e business infrastructure, e commerce. तो ये सारी चीज़ें जो है अर्थव्यवस्था के घटक, तो ये याद रखिएगा। बहुत डिटेल में नहीं याद रखना है आपको, ऐसे ही याद रखना है कि आ, जो डिजिटल इकोनॉमी है उसमें क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, e business, e business infrastructure, e commerce. E business, business, e business infrastructure, e commerce, Hindi में भी सेम है वही। मेरिट ऑफ डिजिटल इकोनॉमी, अब डिजिटल इकोनॉमी के फायदे क्या हैं, डिजिटल अर्थव्यवस्था के क्या क्या गुण हैं, वो देखते हैं हम लोग। It promotes use of the internet, internet के यूज को ये प्रमोट करता है। ठीक, क्योंकि जितना ज़्यादा आप जो है डिपेंड होंगे इंटरनेट पे, उतना ज़्यादा आप यूज़ करेंगे। जैसे आप देखेंगे कि पहले जो है पैसे वगैरह के लेन देन के लिए लोग बैंक वगैरह जाते थे, अब जो है हमारा क्या हो जाता है, साल दो साल हो जाता है हम बैंक बैंक विजिट ही नहीं करते हैं, जबकि बैंक का सारा काम हो रहा है। ठीक, हमारा जो भी बैंक का काम होता है सारा काम होता है, लेकिन एक साल डेढ़ साल हो जाते हैं हम विजिट ही नहीं करते। जब तक हमारे अकाउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है तब तक हम विजिट नहीं करते हैं बैंक। ठीक, हम इंटरनेट से ही सारे काम कर लेते हैं। तो ये क्या करता है, प्रमोट करता है इंटरनेट के यूज़ को, इंटरनेट के उपयोग को बढ़ावा देता है। ये क्या करता है, इंटरनेट के उपयोग को बढ़ावा देता है। तब वो अब जो है ये सिस्टम नहीं रह गया कि आप जो है काउंटर पे जाइए और काउंटर पे उसने क्या बोल दिया आपको कि लंच हो गया, लंच के बाद मिलिएगा। ठीक, तो ये बहुत हाँ चल रहा था पहले, लेकिन जब से जो है डिजिटल तरीके से लेन देन होने लगा, बैंकिंग जो है डिजिटल बैंकिंग का सिस्टम जब से आ गया तब से लोग बैंक जाते ही नहीं हैं। तो अब आप लंच करते रहिए दिन भर बैठ कर।
Promotes use of internet, internet के यूज को ये प्रमोट करता है, इंटरनेट के उपयोग को ये बढ़ावा देता है। Rise in e commerce, e commerce के लिए बढ़ावा देता है, ई कॉमर्स में वृद्धि करता है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है जो कमर्शियल चीज़ें हैं वो अब इंटरनेट पर होने लगी। डिजिटल गुड्स एंड सर्विसेज, आपको digital goods and services available होने लगी। बहुत सारी गुड्स एंड सर्विसेज अब डिजिटली आपको अवेलेबल होती हैं, ठीक। डिजिटल गुड्स एंड सर्विसेज आपको मिल जाती हैं, डिजिटल सामान और सेवाएं मिलती हैं, जैसे बैंकिंग सेवा डिजिटल सर्विस है, एक बैंकिंग सर्विस जो है वो डिजिटल सर्विस है। अभी सारे काम आप जो है डिजिटली करते हैं। ट्रांसपेरेंसी, इसमें सबसे ज़्यादा मेन चीज़ क्या है, ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा होती है, पारदर्शिता बहुत ज़्यादा होती है, ठीक, क्योंकि इंटरनेट पे जो सारी चीज़ें होती हैं उसमें ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा होती है, इन्वॉल्वमेंट, ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होता नहीं है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जो है मेरिट ऑफ डिजिटल इकोनॉमी है। Promotes use of internet, rise in e commerce, digital goods and services, transparency. Internet के उपयोग को बढ़ावा देता है, ई कॉमर्स में वृद्धि करता है, डिजिटल सामान और सेवाएं प्रदान करता है, पारदर्शिता को बढ़ावा देता है, ठीक। डीमेरिट्स ऑफ डिजिटल इकोनॉमी, अब इसका डीमेरिट्स क्या है, डिजिटल अर्थव्यवस्था के दोष क्या क्या हो सकते हैं। लॉस इन एम्प्लॉयमेंट, बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट का लॉस हुआ, क्योंकि बैंक में देखिए पहले दस लोग होते थे, ठीक, दस लोग होते थे काम करने वाले, अब जो है दस लोगों की ज़रूरत ही नहीं है, दो ही तीन लोगों की ज़रूरत है तो दो ही तीन लोग को रखा जाता है, बाकी सारे सात लोग जो है वो उनकी एम्प्लॉयमेंट गई। ऐसी सारी चीज़ों में होता है। मैं बैंक का एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन सारी जो है सारे जो काम वगैरह हैं सारे एम्प्लॉयमेंट में ऐसी चीज़ें हो रही हैं। ठीक, अभी ए आई टूल की वजह से बहुत से लोगों को एम्प्लॉयमेंट जाएगा, ठीक, तो ये सारी चीज़ों डिजिटल इकोनॉमी की वजह से एम्प्लॉयमेंट का लॉस होता ही होता है, रोजगार में हानि होती ही होती है। लैक ऑफ एक्सपर्ट, एक्सपर्ट की कमी हो जाती है, ठीक, क्योंकि पहले जो लोग काम कर रहे थे उनका वो मतलब डिजिटल चीज़ों को नहीं सीखे थे, डिजिटल तरीके से डिजिटल चीज़ों के यूज़ करने के लिए लोगों ने पढ़ाई नहीं किया था। तो जो पहले की जनरेशन थी वो उनमें एक्सपर्ट आपको कम मिलेंगे, उस चीज़ के इस्तेमाल करने वाले कम मिलेंगे। जैसे क्या है, बैंक का अपने सॉफ्टवेयर बदल दिया, तो पहले के सॉफ्टवेयर तो उन्होंने सीखा था, पढ़ा था उसके बारे में, बाद में आपको बद, आपने बदल दिया, अब वो है उसमें एक्सपर्टाइज नहीं है उनकी, तो इसीलिए एक्सपर्ट की भी कमी हो जाती है, विशेषज्ञों की भी कमी हो जाती है इसमें। हैवी इन्वेस्टमेंट, इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा, भारी निवेश करना पड़ता है, मशीनें वगैरह या डिजिटल तरीके से सारा सेटअप करना, ये बहुत ज़्यादा हैवी इन्वेस्टमेंट होता है, बहुत इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है इसमें। ठीक, डाटा सिक्योरिटी की बहुत प्रॉब्लम है, ठीक, अभी आपने देखा है बहुत सारी चीज़ें जो है डाटा सिक्योरिटी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंटरनेट पे बवाल मचा हुआ है एकदम, ठीक, क्यों? क्योंकि आपका डाटा सिक्योर है ही नहीं इंटरनेट।
आप अगर डाटा सिक्योरिटी के बारे में पढ़ेंगे तो आप चौंक जाएंगे कि मतलब किस किसी भी तरीके से आप अपने डाटा को इंटरनेट पे नहीं बता बचा सकते, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी होती है इसमें। ठीक, ट्रांसपेरेंसी मतलब आप अपने डाटा को कभी भी नहीं, आप कोई भी ऐप डाउनलोड करिए, सबसे पहले वो आपकी गैलरी का जो है वो परमिशन मांगता है, आपकी कैमरे की परमिशन मांगता है, आपकी कॉन्टैक्ट की परमिशन मांगता है। तो ये सब क्या है, आपका डाटा ही तो है, उसकी सिक्योरिटी ख़त्म हो रही है। अगर आप नहीं देते परमिशन, आप वो ऐप यूज़ ही नहीं कर सकते। ठीक, तो सारी चीज़ें, सारे जो डाटा है वो उनके पास पहुंच जाता है। अब वो सेफ तो है नहीं, जब तक उनके पास है वो क्लेम कर रहे हैं कि आपका डाटा सेफ हो, सेफ है, आप उसी को मान के चल सकते हैं, लेकिन उस क्लेम को सच नहीं मान सकते। ठीक, तो अब जो है बहुत सारी जो फ्रॉड हो रहे हैं इंटरनेट पे, जो फ्रॉड हो रहे हैं, साइबर क्राइम वगैरह जो है, अगला टर्म जो है वो साइबर क्राइम का ही। साइबर क्राइम क्या है? जो इंटरनेट पे जो भी क्राइम होते हैं वो साइबर क्राइम है। आपके डाटा का इस्तेमाल करके आपको ब्लैकमेल किया जाता है, या आपके डाटा का इस्तेमाल करके आपके बैंक में जो भी पैसे होते हैं उसको निकाल लिया जाता है। बहुत सारी चीज़ें चीज़ों से आपको आ, आपको एक्सप्लॉइट किया जाता है। ठीक, तो ये सारे डीमेरिट्स हैं डिजिटल इकोनॉमी। ठीक, डाटा सिक्योरिटी आपकी बिल्कुल नहीं होती है इसमें, साइबर क्राइम इसी वजह से बढ़ रहा है। अभी देखिए अलग अलग तरीके से लोग जो है कॉल करके पैसे निकाल लेते थे ए टी एम से, तो ये सब क्या है, डिजिटल इकोनॉमी के डीमेरिट्स ही हैं। अब कॉल करने का जब सबको समझ में आ गया कि ठीक है कॉल करने से लोग पैसे निकाल लेते हैं, ओ टी पी बताने से लोग पैसे निकाल लेते हैं। अब क्या है, आपको ओ टी पी आती ही नहीं है, वैसे ही निकल जाते हैं पैसे। ठीक, बहुत सारे ऐप हैं, आप उसको डाउनलोड करिए, आपके पास फ़ोन आता है कि अच्छा ये आप ये काम करना चाह रहे हैं, ये ऐप डाउनलोड कर लीजिए, हो जाएगा आपका। ठीक, तो वो ऐप डाउनलोड करते ही आपके अकाउंट से सारा पैसा साफ हो जाता है। ऐसी अब जो है जो ए आई टूल्स की वजह से उसका भी गलत इस्तेमाल होने लगा। ए आई टूल्स के ज़रिए क्या करते हैं लोग, आपकी वॉइस का इस्तेमाल करके आपके जो पहचानने वाले लोग होते हैं उनको कॉल करते हैं और आपको बताते हैं कि आप किसी परेशानी में हैं और उतने पैसे की ज़रूरत है, फलां अकाउंट में डाल दीजिए, वो डाल देते हैं। इस तरह से मतलब हर चीज़ में जिसके कुछ मेरिट्स होते हैं उसके डीमेरिट्स भी होते हैं। तो डिजिटल इकोनॉमी के फ़ायदे तो हैं, ए आई टूल्स के आपके फ़ायदे, आपको फ़ायदे बहुत मिल जाएंगे, ठीक, लेकिन उसके डीमेरिट्स भी हैं। ठीक, उससे साइबर क्राइम और बढ़ रहा है। अब आप पहचान ही नहीं पाएंगे कि वॉइस किसकी है, किसी की वॉइस में फ़ोन आ रहा है आपके पास, तो आप तो मतलब बहुत ज़्यादा आपको सचेत रहना पड़ेगा अपने आप को बचाने के लिए।
नेक्स्ट आता है ई कॉमर्स। ई कॉमर्स क्या है? हम लोगों ने पढ़ा कि ई कॉमर्स में जो है डिजिटल इकोनॉमी हेल्प करती है। अब ये ई कॉमर्स होता क्या है? E commerce is a method of buying and selling goods and services online. E commerce क्या है? एक मेथड है गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने और बेचने, ऑनलाइन खरीदने और बेचने का एक मेथड है ई कॉमर्स। ई कॉमर्स वस्तुओं और सेवाओं को ऑनलाइन खरीदने और बेचने की एक विधि। ई कॉमर्स क्या है? ऑनलाइन वस्तुओं और सेवाओं को ऑनलाइन खरीदने, ई कॉमर्स वस्तुओं को और सेवाओं को ऑनलाइन खरीदने और बेचने की एक विधि है। टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स, अब कितने तरह के ई कॉमर्स होते हैं? This business transaction occurs either as business to business. तो बिजनेस टू बिजनेस होते हैं, यानी कि एक बिजनेस जो कर रहा है वो दूसरे बिजनेस वाले को ऑनलाइन जो है सर्विस या गुड्स बेच या खरीद रहा है। जैसे कभी कभी क्या होता है कि कोई प्रोडक्ट बनाना है, उसके कुछ पार्ट्स दूसरी कंपनी बना रही है, ठीक, तो वो दूसरी कंपनी उस पार्ट्स को बनाकर कस्टमर को तो नहीं बेचती है, वो डायरेक्ट उसी कम, दूसरी कंपनी को बेचती है। लेकिन ये सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं, तो ये बी टू बी होता है। ठीक, बी टू बी यानी कि business to business. These business transaction occurs either as business to business, ठीक, ये आपके उसमें भी काम आएगा फर्स्ट पेपर में भी। Business to custom consumer, customer या कंज्यूमर, ठीक, बिजनेस टू कंज्यूमर। आप कोई बिजनेस है, जैसे बहुत सारे बिजनेस हैं, हाँ, बोट कंपनी आप एग्जांपल ले लीजिए, बोट कंपनी जो एयरफोन वगैरह या स्पीकर वगैरह बनाती है, ठीक, तो वो बी टू सी है। बी टू सी कैसे है? क्योंकि वो जो भी प्रोडक्ट बनाती है वो डायरेक्ट कंज्यूमर को बेचती है। कंज्यूमर टू कंज्यूमर और consumer to business, consumer to consumer और कंज्यूमर टू बिजनेस। ठीक, कंज्यूमर से कंज्यूमर तक प्रोडक्ट बेचा जाता है। कोई कंज्यूमर है वो अपना प्रोडक्ट जो है कंज्यूम करके दूसरे को बेच रहा है, या कंज्यूमर टू बिजनेस, या कंज्यूमर जो है वो बिजनेस को कोई प्रोडक्ट बेच रहा है। रॉ मटेरियल आप एग्जांपल ले सकते हैं इससे। तो ये सारे ई कॉमर्स के एग्जाम्पल हैं। ई कॉमर्स के प्रकार क्या हैं? ये व्यवसायिक लेन देन या तो व्यवसाय से व्यवसाय होते हैं जिसको बी टू बी के रूप में कहते हैं, ठीक, व्यवसाय से उपभोक्ता के बीच में होते हैं जिसको बी टू सी कहते हैं, उपभोक्ता से उपभोक्ता या उपभोक्ता से व्यवसाय, ठीक, उपभोक्ता उपभोक्ता को, को ही व्यवसाय करता है, ठीक, और उपभोक्ता से व्यवसाय से ही व्यवसाय होता है, ठीक, मतलब ई कॉमर्स होता है। Digital economy and e commerce, अब डिजिटल इकोनॉमी और ई कॉमर्स का क्या संबंध है? इससे जो है डिजिटल इकोनॉमी की वजह से कॉमर्शियल चीज़ों में प्रोडक्टिविटी बढ़ी है, इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। The digital economy has increased the productivity of business as they can now use technology to automate automate their operation and process. Digital economy की वजह से बिजनेस की प्रोडक्टिविटी बढ़ी है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उसको ऑटोमेट कर सकते हैं। ऑटोमेट मतलब वो खुद से प्रोडक्शन हो रहा है, उसमें आदमी का कोई काम नहीं है, ठीक, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं। तो डिजिटल इकोनॉमी की वजह से ई कॉमर्स में प्रोडक्टिविटी बढ़ी। डिजिटल अर्थव्यवस्था और ई कॉमर्स, उत्पादकता में वृद्धि हुई है। डिजिटल अर्थव्यवस्था ने व्यवसाय की व्यवसायों की उत्पादकता में वृद्धि की है, क्योंकि ये अब अपने संचालन और प्रक्रियाओं को संचालित करने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हैं। ठीक, तो ये क्या करते हैं, प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन करते हैं। तो डिजिटल अर्थव्यवस्था का ई कॉमर्स पे ये सबसे ज़्यादा फायदा है कि ये उत्पादकता में वृद्धि करता है। ठीक, इंक्रीज कॉम्पिटिटिवनेस, बढ़ी हुई प्रतिस्पर्धा। Business today are able to use the internet to reach new market and customer. आज अब ये कंपटीशन बढ़ाता है, कंपिटिटिवनेस मतलब कंपटीशन बढ़ाता है, प्रतिस्पर्धा को बढ़ाता है। बिजनेस टू बिजनेस कंपटीशन बढ़ जाता है ना। फ्लिपकार्ट वाले चाहेंगे ज़्यादा हम लोग प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा बेचेंगे, अमेजन वाले चाहेंगे हम लोग उनसे ज़्यादा बेचें। अभी देखिए सेल चल रही है तो सारे लोग सेल चलाएंगे अलग अलग नाम से, ठीक। फ्लिपकार्ट चलाएगा बिग बिलियन सेल और मतलब बाकी अमेजन और मिंत्रा जो है वो अलग अलग सेल चलाते हैं, ठीक, और सेम टाइम पे चलाएंगे क्योंकि कंपटीशन तभी होता है ज़्यादा। Business today are able to use the internet to reach new market and customer. आज का जो बिजनेस है वो इंटरनेट का इस्तेमाल करके नए मार्केट और नए कस्टमर तक पहुंचने की कोशिश करते हैं, ठीक। व्यवसाय आज नए बाजारों बाजारों और ग्राहकों तक पहुंचने के लिए इंटरनेट का उपयोग करने में सक्षम है, ठीक। तो अब ये इंटरनेट का उपयोग करके नए नए कस्टमर तक, नए नए ग्राहकों तक और नए नए बाजारों तक पहुंचते हैं, ठीक। ग्लोबल बिजनेस, अब इससे क्या हुआ, ग्लोबल बिजनेस, आप यहाँ पे कोई प्रोडक्शन कर रहे हैं उसको आप पूरी दुनिया में कहीं पे भी बेच सकते हैं। इंटरनेट का इस्तेमाल करके आप पूरी दुनिया में उसको कहीं पे भी बेच सकते हैं। वैश्विक व्यापार, global business refers to international trade, whereas a global business is a company doing business across across the world. एक ग्लोबल बिजनेस क्या है, एक ऐसी कंपनी जो पूरे वर्ल्ड में बिजनेस करती हो, उसी को ग्लोबल बिजनेस कहा जाता है। और ये इंटरनेशनल ट्रेड, वैश्विक व्यापार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को संदर्भित करता है, जबकि एक वैश्विक व्यवसाय दुनिया भर में व्यवसाय करने वाली कंपनी। एक वैश्विक व्यवसाय क्या है, दुनिया भर में व्यवसाय करने वाली कंपनी को ही वैश्विक व्यवसाय कहा जाता है। The exchange of goods over great distances goes back a very long time.
Refers to international trade, whereas a global business is a company doing business across the world. The exchange of goods over great distance goes back a very long time. लंबी दूरी तक लंबी दूरी पर वस्तुओं के आदान प्रदान का इतिहास बहुत पुराना है। ठीक, मतलब वस्तुएं जो है बहुत दूर दूर तक जाती थी, ये बहुत पुराना इतिहास है, ऐसा नहीं कोई नई बात है। ठीक, रिफर्स टू इंटरनेशनल ट्रेड, जिस जिसको जो है इंटरनेशनल ट्रेड कहा जाता था। Whereas a global business is a company doing business across the world. लेकिन एक ग्लोबल बिजनेस क्या है, एक कोई कंपनी है जो पूरी दुनिया में काम कर रही है, जो पूरी दुनिया में बिजनेस कर रही है। ठीक, जैसे सैमसंग कंपनी है, ठीक, रेडमी मतलब शाओमी की जो कंपनी है ये, ठीक, एप्पल कंपनी है, ये सब चीज़ें क्या है, ये ग्लोबल बिजनेस कर रहे हैं, पूरी दुनिया में बिजनेस कर रहे हैं। लंबी दूरी तक वस्तुओं के आदान प्रदान का इतिहास बहुत पुराना है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को संदर्भित करता है। और ये जो है लंबी दूरी तक वस्तुओं का आदान प्रदान क्या किसको संदर्भित करता है, ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को संदर्भित करता है। जबकि एक वैश्विक व्यवसाय दुनिया भर में व्यवसाय व्यवसाय करने वाली कंपनी, एक वैश्विक व्यवसाय क्या है, दुनिया भर में व्यवसाय करने वाली कंपनी है, जैसे शाओमी है, सैमसंग है, ठीक, मोबाइल से रिलेटेड जो भी कंपनी है, ठीक, एच पी है। The exchange of goods over great distances goes back a very long time, ये तो हो चुका है। इंपॉर्टेंस ऑफ ग्लोबल बिजनेस, अब ग्लोबल बिजनेस का इंपॉर्टेंट क्या है, वैश्विक व्यापार का इंपॉर्टेंट क्या है। International business also promote competition in domestic market. तो इंटरनेशनल बिजनेस की वजह से जो डोमेस्टिक मार्केट है, यानी कि उस कंट्री की जो मार्केट है उसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। And introduce new opportunities to foreign market, और इस वजह से नई अपॉर्चुनिटी इंट्रोड्यूस होती है फॉरेन मार्केट में। ठीक, फॉरेन मार्केट में जो है नई नई अपॉर्चुनिटीज आती हैं ग्लोबल बिजनेस की वजह से। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी घरेलू बाजारों में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देता है। तो ये क्या करता है, घरेलू बाजार में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देता है और विदेशी बाजारों के लिए अवसर पेश करता है, और जो विदेशी बाजार होते हैं उसके लिए ये अवसर पेश करता है। Global competition help companies become more innovative and efficient in their use of resources. तो ग्लोबल कंपटीशन की वजह से कंपनी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेटिव बनती है, क्योंकि जितना ज़्यादा वो इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाएंगे उतना ज़्यादा उनकी सेल होगी और उतना ही वो एफिशिएंट होते हैं अपने रिसोर्सेज को यूज़ करने में। ठीक, वैश्विक प्रतिस्पर्धा कंपनियों को उनके संसाधनों के उपयोग में अधिक नवीन और कुशल बनने में मदद करती है। ठीक, वैश्विक प्रतिस्पर्धा की वजह से कंपनियां जो है क्या करते हैं, नए नए तरीके ढूंढते हैं, नए नए डिजाइन ढूंढते हैं कि वो जो है अपने प्रोडक्ट को सेल कर पाएँ, अपने प्रोडक्ट को बेच पाएँ और कुशल बनने में मदद करते हैं और अपने संसाधनों की यूज इस्तेमाल में वो कुशल बनते हैं। ठीक, कि किस तरह से अच्छे तरीके से हम संसाधनों का इस्तेमाल करें कि हमारे प्रोडक्ट जो है, हमारा जो उत्पादन है वो ज़्यादा, हमारा जो उत्पाद है वो ज़्यादा से ज़्यादा सेल, ज़्यादा से ज़्यादा बिके।
Today global competition affect nearly every company regardless of size. कितनी भी छोटी कंपनी हो उसके ऊपर ग्लोबल बिजनेस का इफेक्ट पड़ता है, ग्लोबल कंपटीशन का असर पड़ता है। ठीक, आज वैश्विक प्रतिस्पर्धा लगभग हर कंपनी को प्रभावित करती है, आकार की परवाह किए बिना। मतलब कि कितनी भी छोटी कंपनी हो, कितनी भी बड़ी कंपनी हो, उसको वैश्विक प्रतिस्पर्धा का आ, असर उसके ऊपर प्रभाव पड़ता ही है। फॉर कंज्यूमर, अब कंज्यूमर के लिए क्या फ़ायदा है ग्लोबल बिजनेस का? For consumer, international business introduce them to a variety of goods and services. ठीक, आपके पास बहुत सारे वैरायटी मिल जाते हैं गुड्स एंड सर्विसेज की। ठीक, कपड़ा आपको खरीदना है, आपको हज़ारों कपड़े इंटरनेट पर मिल जाएंगे। ठीक, आपको मोबाइल खरीदना है, हज़ारों मोबाइल इंटरनेट पर मिल जाएंगे, हज़ारों अपना सर्विसेज, किसी सर्विस को लेना है तो हज़ारों सर्विसेज आपको मिल जाएंगे उससे रिलेटेड जो सर्विस आप चाह रहे हो। तो आपके पास चॉइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, वैरायटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उपभोक्ताओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार उन्हें विभिन्न प्रकार की वस्तुओं और सेवाओं से परिचित कराता है। अलग अलग वस्तुएं, बहुत सारी चीज़ें जो हम जिसका इस्तेमाल क्या है वो हम जानते ही नहीं, बाद में आप धीरे धीरे इंटरनेट पर देख के जानते हैं। ठीक, तो ये सारी चीज़ें सेवाओं के बारे में परिचित कराता है, वस्तुओं के बारे में परिचित कराता है। आपको कपड़े खरीदने हैं, बहुत सारी डिज़ाइन के कपड़े, लाखों डिज़ाइन के कपड़े आपको मिल जाएंगे इंटरनेट पर। आप मतलब ढूंढते थक जाएंगे, लेकिन आप मतलब डिज़ाइन नहीं खत्म होगी। ये सारी चीज़ों से ये परिचित कराता है ग्लोबल बिजनेस, इंटरनेट बिजनेस की वजह से। तो आज के लिए इतना ही, बाकी कल हम लोग करेंगे। Thank you very much. और भी कोई क्वेश्चन है तो कर सकते हैं, एनी क्वेश्चन? ठीक है, फिर लीव करते हैं। Thank you very much, have a nice day.